हे हेलो इंजीनियर्स, स्वागत है आपका Akash Code Cafe की इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Express के फोल्डर स्ट्रक्चर के बारे में। मैंने अपने पिछली वीडियो में आपको Express के बारे में अच्छे से बता दिया था और बोला था कि अब अगली वीडियो में हम प्रॉपर स्ट्रक्चर देखेंगे कि कैसे स्ट्रक्चर फॉलो होता है इंडस्ट्री लेवल पे, राइट। तो बेसिकली हम इसमें एक project बनाने वाले हैं जिसमें हम क्रड ऑपरेशन यूज़ करेंगे और उसमें हम कुछ APIs बना के उसमें सारी चीज़ें इंप्लीमेंट करेंगे कि हर एक चीज़ जो फोल्डर में होनी चाहिए, किस फाइल में होनी चाहिए और हर फाइल का क्या मतलब है, वो सारी चीज़ें आज हम समझेंगे ताकि आप एक प्रॉपर स्ट्रक्चर पहले समझ जाएं, उसके बाद फिर project हम सीख जाएंगे, राइट। तो आइए छोटी सी APIs बना के एक छोटा सा project क्रड ऑपरेशन बना के इन चीज़ों को समझते हैं। तो इस वीडियो में हमारा क्या टारगेट रहने वाला है, to achieve how to write structured code for Express JS application. ये हमारा इस वीडियो का टारगेट रहने वाला है। और इसमें हम कौन सा project बनाने वाले हैं, हम इसमें बनाने वाले हैं टू do list एक project बनाने वाले हैं जिसमें हम क्रड ऑपरेशन यूज करेंगे, ठीक है। तो इसके मैनेजमेंट बनाने वाले हैं और विदाउट एनी डेटाबेस, ठीक है, विदाउट एनी डेटाबेस। तो हम इस project में एक project structure फॉलो करने वाले हैं। उसमें क्या-क्या होने वाला है, उसमें होने वाला है routing, उसमें होने वाला है कंट्रोलर, उसमें होने वाला है रिस्पॉन्स, उसमें हम मिडलवेयर सीखेंगे, इसमें हम Validation करेंगे और उसमें हैंडल एपीआई नॉट फाउंड जैसी एक चीज़ बनाने वाले हैं, ठीक है, कि अगर वो राउट फाउंड ना हो तो वहाँ पे 404 नॉट फाउंड करके एक पेज आ जाए, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब आती है कि हम इसमें एपीआई कौन-कौन सी बनाने वाले हैं। देखिए, तो ये है हमारी एपीआई की सारी डिटेल्स जो हम यहाँ पे सारी एपीआई बनाने वाले हैं। हम यहाँ पे पोस्ट एपीआई बनाएंगे जिसमें हम पैरामीटर्स में टाइटल लेंगे, डिस्क्रिप्शन लेंगे, स्टेटस लेंगे, तो ये सारी चीज़ें पोस्ट एपीआई के थ्रू होंगी, ठीक है। उसके बाद हम बनाने वाले हैं गेट एपीआई। गेट एपीआई में क्या होगा, गेट ऑल टास्क। इसमें हम पैरामीटर में कुछ भी नहीं लेंगे, आ, सिर्फ गेट ऑल टास्क की एपीआई बनाएंगे और इसमें सारे टास्क रिटर्न कराने वाले हैं, ठीक है। अगला हम बनाने वाले हैं गेट, ठीक है, गेट की एपीआई बनाएंगे। इसमें हम लेंगे टास्क आईडी और इसमें हम क्या करने वाले हैं, इसमें हम डिटेल्स ऑफ एनी टास्क, किसी भी टास्क की जो डिटेल होगी ना वो हम यहाँ पे रिटर्न करने वाले हैं, ठीक। अगली एपीआई जो चौथी एपीआई हमारी रहेगी वो पुट की रहेगी। पुट मेथड यूज करने वाले हैं हम इसमें एचटीटीपी का, और इसमें अपडेट एनी टास्क, किसी भी टास्क को अपडेट करने के लिए, चाहे फिर उसका स्टेटस हो, फिर चाहे उसका टाइटल हो और कुछ भी हो, ये तीनों चीज़ें हम उसमें अपडेट करेंगे। बट हम इसमें लेंगे चार चीज़ें, ठीक है। एक लेंगे टास्क आईडी ताकि हमें पता चलेगा कि हम कौन सा टास्क अपडेट करने वाले हैं, इसलिए टास्क आईडी लेंगे। और ये जो तीनों फील्ड हैं, ये तीनों फील्ड हम अपडेट कर सकते हैं, ठीक है, ऐसा होने वाला है इसमें। तो लास्ट में हम क्या बनाने वाले हैं, हम बनाने वाले हैं डिलीट की एपीआई। किसी भी टास्क को डिलीट करने के लिए हम एपीआई बनाने वाले हैं जिसमें हम डिलीट एचटीटीपी का मेथड यूज करने वाले हैं, ठीक है। इसमें हमको क्या चाहिए होगा, सिर्फ पेरेंट्स में टास्क आईडी, ठीक है। तो ये पांच एपीआई जो है हम बनाने वाले हैं आज के इस वीडियो में, और उसमें हम एक प्रॉपर स्ट्रक्चर फॉलो करने वाले हैं, ठीक है। तो बने रहिए इस वीडियो में। और आखिरी में जो पार्ट है डेटा इंटीग्रेशन, ये हम नहीं करने वाले हैं बिकॉज हम इसमें डेटाबेस यूज़ नहीं कर सकते, तो हम अपनी सारी वैल्यूज़ को एक वेरिएबल में ही स्टोर कराएंगे, राइट। हम डेटाबेस इसमें इसलिए यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों को डेटाबेस नहीं आता होगा किसी भी टाइप का, और इस वीडियो का वैसे भी मकसद सिर्फ फोल्डर स्ट्रक्चर और एक project structure जो होता है, जो इंडस्ट्री में फॉलो होता है, वो बताना है। तो इसमें मैं डेटाबेस की बात नहीं करूंगा।
क्रड ऑपरेशन बनेगा, वेरिएबल में हम वैल्यू स्टोर करने वाले हैं और उसी के बेसिस पे हम पूरे प्रोजेक्ट को समझेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी की स्क्रीन पे आते हैं और इस प्रोजेक्ट को बनाना शुरू करते हैं और आपको एकदम क्लियरिटी के साथ समझाते हैं कि प्रोजेक्ट इंडस्ट्री में कैसे बनते हैं। तो ये रहा हमारा बेसिक प्रोजेक्ट जो हमने अपनी पिछली वीडियो में बनाया था। अगर आपने अब तक मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन पर मैं उसकी लिंक दे दूंगा, तो जाइए उसको देख लीजिए पहले। तो जैसा कि मैंने बोला था कि मैं इसमें प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे में इसको बनाने वाला हूँ, तो चलिए सबसे पहले इसको थोड़ा सफाई कर लिया जाए। मतलब कि जो APIs मैंने सर्वर फाइल बनाई थी उन सारी APIs को पहले हम यहाँ से हटा देते हैं, राइट। और इसको यहाँ से मैं हटा देता हूँ और इसको सेव कर लेता हूँ और यहाँ नीचे आके टर्मिनल में नोड मॉन से इसको मैं चला देता हूँ। तो ये अब हमारा सर्वर यहाँ पे रन हो जाएगा। पोर्ट थ्री थाउजेंड पे हमारा सर्वर रन हो चुका है। तो NodeJS और Express में हमें काम करने के लिए ना कोई भी फिक्स्ड रूल नहीं होता है, लेकिन हाँ हम उसके लिए एक स्ट्रक्चर्ड वे तैयार किए हैं कि लाइक हमें कहाँ पे किस फोल्डर में कैसी चीज़ें रखनी हो, ताकि अगर जब ये प्रोजेक्ट काफ़ी बड़े लेवल पर हो तो उसे काफ़ी ईजी वे में हैंडल किया जा सके। तो चलिए इसको शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बनाएंगे routing. तो routing से रिलेटेड चीज़ें लिखने के लिए हम यहाँ पे एक फोल्डर बना लेंगे जिसका नाम हम दे देंगे राउट्स। तो अब इस राउट्स के अंदर हमारे सारे राउट्स होंगे। तो यहाँ हम इसके अंदर बना लेते हैं इंडेक्स डॉट जे एस नाम की एक फाइल जिसमें अंदर हम सारा राउट लिखेंगे। अभी इंडेक्स डॉट जे एस हमने इसलिए रखा है क्योंकि अभी हमारे पास सिर्फ एक मॉड्यूल है टू डू का। जब हमारे पास मल्टीपल मॉड्यूल्स होते हैं और उनके लिए पेज बनानी होती है तो हम यहाँ राउट्स के लिए अलग अलग फाइल उनके नाम के हिसाब से रख लेते हैं। तब इस फाइल में हम routing करेंगे, ये बात हमें सर्वर डॉट जे एस को भी बतानी पड़ेगी वरना इसे पता ही नहीं चलेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले इस फाइल को रिक्वायर कर लेते हैं। हमने रिक्वायर के अंदर ये राउट्स के अंदर इंडेक्स, इस फाइल को यहाँ रिक्वायर कर लिया। अब इंडेक्स राउटर को हम बता देंगे। अब ऐप डॉट यूज, मैंने आपको बताया था ना कभी भी ऐप से रिलेटेड कोई भी कॉन्फ़िगरेशन करनी होगी तो ऐप के साथ ही करेंगे। अब इसको हम बता रहे हैं कि कभी भी इस राउट पे अगर कुछ भी आता है तो उसको इस पे भेज दो, मतलब कि अगर हम ये ट्रिगर करेंगे तो वो ये फाइल पे रन होगा, ठीक है। अब इस फाइल में हम जाके आगे की चीज़ें करेंगे। अभी हम यहाँ पे आ जाते हैं। अब यहाँ एरर आई है, इसको अभी आप अवॉइड कीजिएगा। तो हम यहाँ पे आ जाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे कॉन्स्ट लिखेंगे Express equal to require, require के बाद यहाँ पे हम लिख देंगे Express, राइट। उसके बाद हम लिखेंगे const router is equal to express dot router. देखिए यहाँ पे सजेशन आप देख रहे होगे आ रहा होगा, तो इस सजेशन मैंने यहाँ पे एक एक्सटेंशन यूज़ कर रहा हूँ एक्चुअली, उसका नाम है कोडियम। तो आप भी इस एक्सटेंशन को यूज़ कीजिएगा तो काफ़ी हेल्पफुल है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप भी सीख रहे हो तो प्लीज़ इस एक्सटेंशन का यूज़ मत कीजिएगा, वरना आपको कोई भी चीज़ें समझ में नहीं आएंगी, याद नहीं होंगी, सिर्फ आप टैप टैप दाब के और पूरा कोड कर दोगे, ठीक है। तो अभी के लिए मैंने ये बना लिया है। और अब हमें क्या करना है, अब हमें इस राउटर डॉट गेट मेथड पे जाएंगे और यहाँ पे बताएंगे कि अगर इस पे कोई राउट आता है ना तो फिर ये कॉल बैक फंक्शन अभी रन कर दो। और यहाँ पे लिखेंगे रेस्ट डॉट सेंड और उसके बाद यहाँ लिख देंगे कॉलिंग फ्रॉम इंडेक्स फाइल।
ओके, मैंने ऐसे लिख दिया। अब सेव करते हैं। ओके, यहाँ पे एक एरर आ रही है, अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे एक एरर आ रही है। ये एरर क्यों आ रही है, तो हम यहाँ पे आते हैं, पहले देखते हैं एरर क्यों आ रही है। ओके, तो हमने यहाँ पे बताया है कि भाई इस राउट पे अगर कभी कुछ आया ना तो इस फाइल पे भेज दो। अब इस फाइल पे भेज दे, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये फाइल यहाँ पे ना रिक्वायर नहीं हो रही है। रिक्वायर क्यों नहीं, हमने सही ढंग से किया तो है रिक्वायर, बट हो क्यों नहीं रही है? बेसिकली हमने यहाँ से जो राउटर बनाया है उसको यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं किया है। तो आपको पता होगा कि मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट नाम का एक NodeJS का मेथड होता है जो इनबिल्ड होता है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट। अब ये मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स की ज़रूरत हमें क्यों पड़ी है, तो बेसिकली जब भी हम कभी आ, कोई भी फंक्शंस को दूसरी फाइल में यूज़ करते हैं तो हमें वहाँ पे उसको पहले एक फाइल से एक्सपोर्ट करना पड़ता है, तभी हम उसे दूसरे फाइल में यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे अब क्या किया, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स की हेल्प से इस राउटर को यहाँ से एक्सपोर्ट कर दिया है और बता दिया है कि हाँ भाई अब इसको हम किसी फाइल में यूज़ कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, वो चीज़ यहाँ आ गया राउटर, उस राउटर को हमने यहाँ बता दिया कि भाई ऐप अब इस राउट पे कोई भी करे ना तो इस राउटर को यूज़ करना। ठीक है, तो मतलब अब जो हमारी जितनी भी राउटिंग हम इस फाइल में करेंगे ना वो सारी की सारी यूजेबल होगी। तो चलिए सबसे पहले इसको कॉल करके देख लेते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे ब्राउजर में आते हैं, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे लिखते हैं लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड। ठीक है, एंटर मारते हैं। तो res is not defined. Okay okay okay, हमने गड़बड़ क्या की है, क्योंकि यहाँ पे हमने, मैंने आपको बताया था रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, मैंने पिछली वीडियो में ये सारी चीज़ें बता दी हैं आपको, तो अगर नहीं आपको क्लियर तो एक बार जाके वो वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, अब हम यहाँ आते हैं और एंटर मारते हैं, तो हम देखेंगे कॉलिंग फ्रॉम इंडेक्स फाइल, यानी कि जो यहाँ पे इंडेक्स फाइल में हमने लिखा था वो यहाँ से मिल रहा है। इसलिए हमारी राउटिंग तो प्रॉपर काम करने लगी है। अब आप यहाँ ध्यान देंगे कि हम यहाँ सेकंड पैरामीटर में कॉल बैक फंक्शन दे रहे हैं। अभी क्या कर रहे हैं हम, ये कॉल बैक फंक्शन ना यहीं पे लिख रहे हैं, बट ये होना नहीं चाहिए। कॉल बैक फंक्शन हम सेपरेट फाइल में लिखेंगे। मैंने आपको कहा था ना सब कुछ सेपरेटली होना चाहिए। तो अब हम ये जो फंक्शंस होंगे ना इनको भी सेपरेटली फाइल में लिखेंगे, जिसको हम कहेंगे कंट्रोलर। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे राउट हो गया, अब हम यहाँ पे एक कंट्रोलर नाम का फोल्डर बना लेते हैं, कंट्रोलर। ठीक है, अब इस कंट्रोलर फोल्डर के अंदर भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं index dot controller dot J S. अब देखिए ये index dot controller dot J S मैं इसलिए लगा रहा हूँ ताकि देखिए इंडेक्स डॉट जे एस अगर मैं लिखता ना तो काफ़ी तरह की फाइल हो जाती है। जैसे राउट के अंदर भी इंडेक्स डॉट जे एस है, यहाँ पर भी कंट्रोलर इंडेक्स डॉट जे एस हो जाता है। इसी वजह से मैंने यहाँ पे कंट्रोल लगाया। तो हो सके ना तो आप भी ऐसी ही फाइल के नाम बनाया कीजिए। तो इसके अंदर हमने सारे फंक्शंस लिखेंगे जो कि किसी राउट पे यानी कि यहाँ पे कॉल किए जाने पे कॉल होने वाले हैं। हम यहाँ डायरेक्टली कोई भी फंक्शन नहीं लिखेंगे। ठीक है, चलिए अब हम एपीआई बनाना शुरू करते हैं। तो राउटिंग हो गया, कंट्रोलर फोल्डर बना दिया। अब इसके अंदर हम ना फंक्शन लिखते हैं। तो सबसे पहले हमारी पहली एपीआई क्या थी, न्यू टास्क ऐड करने की एपीआई। तो ऐड करने के लिए हमारा मेथड क्या था, पोस्ट। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे पोस्ट मेथड और यहाँ पे लिख लेंगे ऐड न्यू टास्क। तो ये हमारा राउट हो गया। ठीक है, और ये जो रहा कॉल बैक फंक्शन जो कि हम यहाँ नहीं अब यहाँ बनाने वाले हैं। तो हम यहाँ पे आते हैं सबसे पहले और यहाँ पे सबसे पहले ना हम एक फंक्शन बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं ऐड न्यू टास्क। ये हम एक फंक्शन बना रहे हैं और इसको हम एरो मेथड की हेल्प से बनाएंगे इस फंक्शन को। ठीक है, अब इस फंक्शन को बनाने के लिए हम यहाँ पे अब जैसे बताया कि इस फंक्शन को हम यहाँ पे कॉल करेंगे इस जगह पे, तो जाहिर सी बात है हमें दो वैल्यू यानी कि रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स ये दो चीज़ें यहाँ भी मिलेंगी। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे रिक्वेस्ट और कॉमा लगा के यहाँ लिख लेंगे रिस्पॉन्स। ठीक है, और ये जो चीज़ है इसको अब हम यहाँ से एक्सपोर्ट कर देंगे ताकि हमें राउट वाली फाइल में यूज़ करने में कोई दिक्कत ना आए। ठीक है, तो एक्सपोर्ट्स और यहाँ पे लिखेंगे हम एक्चुअली देखिए अब क्या होगा, यहाँ पे हमें बहुत सारे फंक्शंस बनाने होंगे, सारे फंक्शंस कंट्रोलर के इसी में बनेंगे। तो एक फंक्शन को भेजना हो तो हम डायरेक्ट भेज सकते हैं यहाँ से, लेकिन हमें बहुत सारे फंक्शन भेजने हैं ना, तो हम एक काम करेंगे, हम इसके अंदर भेजेंगे वो बहुत सारे फंक्शंस को, मतलब एक ऑब्जेक्ट के अंदर, ताकि हम वहाँ पे ईजिली डिस्ट्रक्ट कर सकें उसे डिस्ट्रक्चरिंग मेथड से, ठीक है। तो हम यहाँ पर आ गए और यहाँ पे लिखेंगे हम कॉन्स्ट, और कॉन्स्ट के बाद ऐसे लिखेंगे यहाँ पे रिक्वायर, ठीक है। रिक्वायर के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम दे देंगे फाइल का नाम कंट्रोलर एंड यहाँ पे इंडेक्स कंट्रोलर, ठीक है। अब इंडेक्स कंट्रोलर हो गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अच्छा आप ये कह रहे होंगे कि हम यहाँ करली ब्रैकेट क्यों बनाया, तो बेसिकली यहाँ पर डिस्ट्रक्चरिंग हो रही है, मैं आपको समझा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ सिर्फ कि इंडेक्स कंट्रोलर, ठीक है, इंडेक्स कंट्रोलर लिख दिया। अब इसको यहाँ काम करते हैं, ये कॉलबैक फंक्शन जो है यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे इंडेक्स कंट्रोलर डॉट जब करेंगे तो ऐड न्यू टास्क, ये दिख रहा है आपको, ये ऐड न्यू टास्क। अब हम यहाँ से इसको एक्सेस कर सकते हैं ऐड न्यू टास्क को। देखिए ये फंक्शन आपको यहाँ पे, ये फंक्शन यहाँ पे आपको ऊपर यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। तो हम इसको एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन हर बार मुझे इंडेक्स कंट्रोलर डॉट ये लिखना पड़ेगा, फिर जब कोई नया फंक्शन बनाऊंगा तो डॉट डॉट करके लिखना पड़ेगा। तो इसी वजह से मैंने क्या किया था कि यहाँ पे इंडेक्स कंट्रोलर हटा के मैंने डायरेक्ट इसको डिस्ट्रक्चर कर दिया था। एक ऑब्जेक्ट को डिस्ट्रक्चर करना अगर आपको नहीं आता है तो जाके मेरी पुरानी कुछ शॉर्ट्स हैं उसमें मैंने ऑलरेडी बता रखा है, और नहीं तो आप जाके पढ़ लीजिए कि ऑब्जेक्ट डिस्ट्रक्चरिंग क्या होती है। तो उसकी हेल्प से क्या किया हमने, जैसे ये ऑब्जेक्ट में हम यहाँ वैल्यू पास कर रहे थे ना कि भाई की का नाम ये होगा और उसी में फंक्शन होगा, तो हम क्या कर रहे हैं उसको डिस्ट्रक्चर कर रहे हैं यहाँ पे, और हम क्या करेंगे अब डायरेक्ट उसका यूज़ यहाँ पे ऐसे कर सकते हैं, ये फंक्शन को हम डायरेक्ट डिस्ट्रक्चर कर सकते हैं। तो हमें क्या होगा कि ये इंडेक्स कंट्रोलर हर बार लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, हम डायरेक्टली इसको गेट कर सकते हैं। ये देखिए मिल रहा है ना फंक्शन हमें, हमें बार बार वो लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो इसलिए मैंने यहाँ पे डायरेक्ट डिस्ट्रक्चर किया है, ठीक है। तो देखिए JavaScript में थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट भी आपको आने चाहिए अगर आपको ये सीखना है तो। मैंने अपने शॉर्ट्स में सब कुछ बता रखा है, तो जाइए आप मेरे सारे शॉर्ट्स देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा उससे, ठीक है। तो चलिए हम आगे आते हैं। तो क्या हुआ, यहाँ पे हमने राउट बता दिया, मेथड बता दिया, और यहाँ पे बता दिया कि भाई इस राउट पे जब भी कुछ कॉल हो ना तो ये फंक्शन ट्रिगर हो जाना चाहिए, ठीक है। तो अब हमारा राउट वाला काम यहाँ पे हो चुका है। अब हम इंडेक्स कंट्रोलर में आते हैं। अब हमें जो भी करना है ना वो सारा सब कुछ यहीं पर करेंगे, इस फंक्शन में करेंगे, और ये फंक्शन फिर वहाँ पे उस राउट पे ट्रिगर होगा, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले आ, हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, हम यहाँ पे पोस्ट मेथड यूज़ कर रहे हैं, राइट। और पोस्ट मेथड में हमने आपको बताया था यूआरएल से तो डेटा हम लेते नहीं है, हम किसमें लेते हैं, बॉडी में लेते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पे डायरेक्टली लिख लेते हैं बॉडी डेटा, आपको समझाने के लिए मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद रिक्वेस्ट डॉट बॉडी, ये चीज़ होगी। अब ये होने के बाद हम सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें डेटा मिल रहा है कि नहीं। तो इसके लिए हम सबसे पहले पोस्टमैन अपना खोल लेते हैं। तो यहाँ पोस्टमैन खुल चुका है और यहाँ पे हम एपीआई बनाने जा रहे हैं। तो उससे पहले हम ना यहाँ पे एक काम कर लेते हैं, कलेक्शन भी साथ ही साथ अपना बनाते चलते हैं ताकि हमें इन फ्यूचर कोई भी दिक्कत ना हो। तो इसका हम नाम रखते हैं रेस्ट एपीआई, ठीक है। सिंपल हम इसका नाम रखें और अब इसके अंदर हम क्या करेंगे कि हम एक रिक्वेस्ट को ऐड करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा कौन सा रिक्वेस्ट बनने वाला है, ऐड न्यू टास्क का, तो ऐड न्यू टास्क, ठीक है। ये हम यहाँ बना दिए हैं। मेथड कौन सा होगा, उसका पोस्ट होगा। अब हम उसका यूआरएल लिख लेते हैं, H T T P local host three thousand, और हमने क्या नाम रखा था उसका, ऐड न्यू टास्क, ये हमने नाम रखा था। कहाँ से बता रहा हूँ मैं आपको ये चीज़, ये चीज़, ये ऐड न्यू टास्क हमने रखा था, वही चीज़ मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ, ऐड न्यू टास्क। और ये पोस्ट मेथड है जो हमने यहाँ यूज़ किया था वो पोस्ट मेथड है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, हमने बोला कि बॉडी में हम डेटा भेज रहे हैं, तो बॉडी में आते हैं, रॉ में आते हैं, हम जेसन फॉर्मेट में डेटा भेज रहे हैं, इसलिए मैंने यहाँ ड्रॉप डाउन में से जेसन सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। अब जेसन डेटा भेजने के लिए हमको ये करना होता है। अब कौन कौन सी की हमको वहाँ पे चाहिए, तो हमको चाहिए था वहाँ पे टाइटल, तो यहाँ पे लिख लेते हैं सबसे पहले टाइटल, ठीक है। टाइटल में कुछ भी लिख लेता हूँ कि ये हो गया मेरा first T I T L E title, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, डिस्क्रिप्शन लिखेंगे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं डिस्क्रिप्शन, ओके। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन लिखेंगे कि this is my first task, description हो गया, ठीक है। और स्टेटस हमने जैसे देखा था, स्टेटस हमें भेजना नहीं है, स्टेटस को हम बाय डिफॉल्ट जब भी ऐड करेंगे ना तो पेंडिंग में ही रखेंगे, क्योंकि जब भी कोई टास्क ऐड होगा तो हम पेंडिंग में ही रहेगा वो सबसे पहले, ठीक है। तो अब हम इसको क्या करते हैं, यहाँ से सेंड करते हैं। सेंड किए तो देखिए पेंडिंग में चला गया, क्योंकि हमने अभी यहाँ से इस फंक्शन में अगर हम आते हैं तो यहाँ से हमने कुछ भी रिटर्न नहीं कराया है, ठीक, राइट, इसी वजह से ये पेंडिंग में चला गया। तो हम इसको कैंसिल कर देते हैं और यहाँ पे आ, देखते हैं कि पहले इसको कंसोल कराते हैं, ठीक है, इसको कंसोल कराते हैं। ये कंसोल कराया मैंने बॉडी डेटा को, इसको सेव करते हैं, ये रिस्टार्ट हो गया सर्वर, वापस यहाँ आते हैं, वापस से इसको कॉल करते हैं। अब हम यहाँ देखेंगे कि हमें बॉडी में टाइटल और डिस्क्रिप्शन मिल रहा है, मिल रहा है, राइट। मतलब अब हम इन दोनों का यूज़ करके आगे काम कर सकते हैं। अब इसमें सबसे पहले क्या करेंगे, हमें जो डेटा मिल रहा है ना उसको डिस्ट्रक्चर कर लेंगे। तो सबसे पहले मेरे को टाइटल मिल रहा है, तो यहाँ पे टाइटल और दूसरा डेटा मिल रहा है डिस्क्रिप्शन। आप इसको डॉट करके भी यूज़ कर सकते हैं। हम लाइक यहाँ पे बॉडी डेटा जो मैंने लिया था, आप इसको डॉट करके भी कर सकते हैं, like body dot dot title, body data dot description, ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। बट मैं यहाँ पे डिस्ट्रक्चर में करना चाहूँगा क्योंकि मुझे ये वे अच्छा लगता है और यही एक अच्छा तरीका होगा अगर आप आज कोड कर रहे हैं आज के टाइम पे, तो क्योंकि जब चीज़ें इतनी अच्छी मिली हमें ई एस सिक्स में तो हमें उसका यूज़ करना चाहिए, राइट। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे कि इन दोनों डेटा को और एक तीसरा स्टेटस उसको बाय डिफॉल्ट हम ये तीनों डेटा को क्या करेंगे, स्टोर कराएंगे। अब स्टोर कहाँ कराएंगे, देखिए देखिए यूजुअली तो हम जब इंडस्ट्री लेवल पे करते हैं और प्रोडक्शन लेवल पे करते हैं जब किसी प्रोजेक्ट को, तो हम उसमें हमेशा डेटा डेटाबेस में स्टोर कराते हैं, क्योंकि डेटाबेस में एक प्रॉपर वे होता है ज़्यादा डेटा स्टोर करने का, क्योंकि वो अच्छे तरीके से स्टोर करता है। बट यहाँ पे तो हम डेटाबेस यूज़ करने वाले नहीं है, क्योंकि डेटाबेस के बेस पे भी मैं ये बता ही नहीं रहा हूँ आपको, ये मैं आपको Express के लिए बता रहा हूँ। तो हम यहाँ पे कैसे डेटा स्टोर करेंगे, क्योंकि हम तो डेटाबेस यूज करने वाले हैं नहीं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे Express के लिए वीडियो बना रहा हूँ और मैं बहुत सारे लोगों को हो सकता है यहाँ पे डेटाबेस नहीं आता हो किसी भी तरीके का। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक वेरिएबल ले लेते हैं कि यहाँ पे ले लेते हैं यूजर टास्क, ठीक है। अब इसको करके एम्प्टी एरे बना देते हैं। तो यहाँ पे हमने एक एम्प्टी एरे ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, जब भी कोई नया टास्क आएगा तो हम उस टास्क को इस एरे के अंदर पुश कर देंगे और यहीं से गेट करेंगे, ठीक है। तो अभी के लिए हमारा यही, हम अपने मेमोरी में ही इसको स्टोर करा रहे हैं, अभी के लिए हम कोई डेटाबेस यूज नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम वो डेटा तैयार करेंगे जिसको हमें इस एरे के अंदर पुश करना है, मतलब उस टास्क का पूरा प्रॉपर डेटा। तो अभी तो हमें रिक्वेस्ट में सिर्फ टाइटल डिस्क्रिप्शन मिल रहा है, बट और क्या क्या डेटा हमें चाहिए होगा, हमें चाहिए होगा स्टेटस, और दूसरा हमें क्या चाहिए होगा, हमें चाहिए होगा एक आईडी, ठीक है। तो आईडी यूनिक होना चाहिए, वो जनरेट होना चाहिए हर बार नया, ठीक है। तो उसके लिए अब हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हम यहाँ काम करेंगे कि यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कॉन्स्ट और यहाँ पे लिखेंगे टास्क डेटा, ठीक है, टास्क डेटा।
इक्वल टू करके ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या क्या करेंगे, तो देखिए इसके अंदर हमें ऊपर का दिया हुआ टाइटल और डिस्क्रिप्शन दोनों रखना है, तो हम यहाँ लिख लेते हैं टाइटल। अब देखिए टाइटल ऐसे करके ऐसे भी लिख सकता हूँ मैं, ठीक है, और डिस्क्रिप्शन ऐसे करके ऐसे भी लिख सकता हूँ मैं। बट जब क्या होता है ऑब्जेक्ट के अंदर, अगर दोनों की और जो वैल्यू का वेरिएबल है वो दोनों सेम हो ना, तो हमें वो लिखने की ज़रूरत नहीं होती, हम सिर्फ एक ही लिख सकते हैं, उससे वो समझ जाएगा कि हाँ भाई इसका नाम की टाइटल रखना हो और वैल्यू भी टाइटल वेरिएबल में जो होगा वो उठाना है, ठीक है। तो ये हम वैल्यू उठा के इसमें डाल देगा, ठीक है। तो ये टास्क डेटा में ये दो चीज़ें हो गई हैं। अब क्या करेंगे, टाइटल हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, अब स्टेटस की बारी है। तो स्टेटस हमने बोला था आपको स्टेटस हम खुद रखेंगे, तो स्टेटस हम यहाँ पे पेंडिंग ऐसे रख लेते हैं। देखिए अभी हम यहाँ पे स्ट्रिंग में लिख रहे हैं पेंडिंग और व्हाटएवर, लेकिन आगे चल के ना हम ये पेंडिंग में नहीं लिखेंगे। मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा, ये हम पेंडिंग ऐसे नहीं लिखेंगे, हम नंबर में स्टोर कराएंगे, ठीक है। वो मैं आपको दिखाऊंगा तो वो क्लियर हो जाएगा वो, क्योंकि हम यहाँ पे ये सही वे नहीं होता है स्टोर कराने का स्ट्रिंग के फॉर्म में, तो मैं आपको दिखाऊंगा अभी आगे चल के, ठीक है। अभी के लिए देख लीजिए आप इस तरह ही, ठीक है। तो टाइटल हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, स्टेटस हो गया, और एक और चीज़ होती है आईडी। तो उस आईडी के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे लिख लेंगे टास्क आईडी, और यहाँ पे अब इसको हम कैसे दे सकते हैं, इसको हम दे सकते हैं इसकी हेल्प से। यूज़र टास्क है, इसको करते हैं पेस्ट डॉट लेंथ, मतलब कि उसकी जितनी लेंथ हो, ठीक है, उसमें वन ऐड कर दो, सिंपल सी बात है। अभी इसकी लेंथ कितनी है, जीरो, जीरो है लेंथ, उसमें हम वन ऐड कर देंगे तो टास्क आईडी क्या हो जाएगी, वन। ये डेटा इसमें चला जाएगा। उसके बाद अगला जब टास्क ऐड करेंगे तो फिर उसकी लेंथ कितनी हो जाएगी, वन, वन में वन ऐड करेंगे टू, तो इस तरह आईडी क्या होगी, हमेशा बढ़ती हुई चली जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा एक प्रॉपर डेटा है जिसको हमें स्टोर कराना है। तो अब इसको स्टोर कराने के लिए जैसे कि हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं यूजर टास्क डॉट पुश और यहाँ पे टास्क डेटा, ठीक है। तो अब क्या होगा कि ये जो टास्क है वो इसमें ऐड हो जाएगा। अब ऐड तो हो गया, अब हमें इसे बताना भी होगा कि हाँ भाई यहाँ पे हम रिटर्न कर देते हैं, इस फंक्शन से रिटर्न करेंगे कि रिस्पॉन्स स्टेटस कोड हमने टू हंड्रेड, मतलब टू हंड्रेड का मतलब होता है ओके, ठीक है। देखिए ये जितने भी स्टेटस कोड हुए, ठीक है, या फिर ये जो भी मैसेज हुआ, ठीक है, और यहाँ पे जो मैंने पेंडिंग बताई, ये सारी चीज़ें हम अभी आपको इसी वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे आप प्रॉपरली भेज सकते हैं, ठीक है। ये इस तरह नहीं कि हाँ एक ही जगह मैं कहीं भी कुछ भी लिख दूँ, नहीं, हम ये सारी चीज़ों को सेपरेटली यूज़ करेंगे, इस मैसेज को, इस स्टेटस कोड को, इसको, इन सब चीज़ों को सेपरेटली अलग अलग फाइल में मैनेज करेंगे, ताकि इन फ्यूचर जब हमें कुछ भी चेंज करना हो ना तो हमें खोजना ना पड़े कि हमने कहाँ कहाँ क्या क्या यूज़ किया है। हम एक जगह चेंज करें और सारी जगह चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो अब ये चीज़ हो गया, टास्क एडेड सक्सेसफुली, ये हम उनको रिस्पॉन्स भेज देंगे, ठीक है। और समटाइम क्या होता है कि मैसेज के साथ साथ हमें डेटा भी भेजना होता है, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करते हैं, मैसेज के साथ साथ यहाँ लिख देते हैं डेटा, और अब डेटा में हम क्या भेजेंगे, अभी के लिए हम डेटा में ये जो टास्क डेटा जो बना रहे हैं ये हम यहाँ से रिटर्न करा देंगे, ठीक है। इसको सेव करते हैं।
अब यहाँ पे आते हैं वापस और अब हम इसको जब यहाँ पे करेंगे सेंड तो आप यहाँ पे ओके, तो यहाँ पे एरर आ रही है, क्या लिखा है, body data is not defined. Okay, हमने कहीं बॉडी डेटा यूज़ किया क्या? ओके ओके, हमने ये कंसोल कराया है, इसकी वजह से एरर मिल रही है, इसको हटा देते हैं, सेव कर देते हैं, वापस से रिस्टार्ट हो गया, वापस से यहाँ आते हैं और इसको सेंड करते हैं। तो अब यहाँ देखेंगे कि हमें यहाँ पे प्रॉपर मिल रहा है कि भाई टास्क एडेड सक्सेसफुली मैसेज में, और डेटा में क्या मिल रहा है कि जो हमने डेटा ऐड किया है, और यहाँ पे देखिए टास्क आईडी यहाँ पे हमें वन मिल रही है, राइट, वन मिल रही है। अब जब इसको हम दोबारा कॉल करेंगे ना तो देखिएगा ये टास्क आईडी अपने आप टू हो जाएगी। ये देखिए जब इसको सेंड किया तो ये देखिए टास्क आईडी कितनी हो गई, यहाँ पे टू हो गई। टास्क एडेड सक्सेसफुली और सेम डेटा स्टोर हुआ है, स्टेटस पेंडिंग स्टोर हुआ है और टास्क आईडी टू हो गई। टू कैसे हो गई? क्योंकि जो पहले डेटा गया था वो वन था और इसलिए इसकी लेंथ वन हो गई थी और वहाँ पे फिर वन ऐड करा दी, इसलिए इसकी आईडी टू हो गया। हम बार बार ऐड करते जाएंगे तो ये बढ़ते जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि इनको सेपरेट फाइल में कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो चलिए सबसे पहले बताता हूँ कि ये पेंडिंग है ना, इसको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पर आएंगे और यहाँ पे एक फाइल बनाएंगे कांस्टेंट डॉट जे एस, ठीक है। अब इस फाइल के अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स और यहाँ पे हम एक ऑब्जेक्ट रिटर्न कराएंगे। इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम क्या लिखेंगे, इस ऑब्जेक्ट के अंदर हम लिखेंगे टास्क स्टेटस, ठीक है। और टास्क स्टेटस लिखने के बाद अब यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं, दो तरह के टास्क होंगे यहाँ पे। क्या क्या होंगे टास्क, एक तो होगा पेंडिंग, यहाँ पे लिखेंगे पेंडिंग, ठीक है, और इसकी वैल्यू हम दे देते हैं लेट सपोज वन, ठीक है। और यहाँ पर दूसरा होगा उसका लिख लेंगे हम कंप्लीट और कंप्लीटेड, और यहाँ पर उसकी वैल्यू रख देंगे हम यहाँ टू, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे दो चीज़ें लिख लिए हैं, ठीक है, पेंडिंग और कंप्लीटेड, सॉरी यहाँ पे डी स्मॉल हो गया, ठीक है, कंप्लीटेड। अब क्या करेंगे कि ये पेंडिंग और कंप्लीटेड है ना, इनका नहीं, हम इनका यूज़ करेंगे वन एंड टू का, ठीक है, ताकि वो पता चल जाए कि क्या है। तो हम कैसे करेंगे इनका यूज़, चलिए यहाँ पे आते हैं इंडेक्स कंट्रोलर में। अब यहाँ पे जो पेंडिंग लिखा था हम यहाँ पेंडिंग लिखेंगे। अब इसको यहाँ पे हटाते हैं और यहाँ पे सबसे पहले हम आ, कौन क्या नाम था हमारा का टास्क स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे टास्क स्टेटस। अब देखिए टास्क स्टेटस हमें सजेशन में आ रहा है, तो मैं एंटर मार दूंगा, तो जैसे मैं एंटर मारूंगा ना तो ये देखिए ऊपर अपने आप इसको इंपोर्ट कर लिया है। हमें कुछ करने वी एस कोड इतना अच्छा है कि वो सब कुछ समझ जाता है, बहुत ब्रिलियंट है भाई, बहुत ब्रिलियंट है। ऐसे नहीं इंडस्ट्री में 99% लोग यही यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, टास्क स्टेटस डाला तो ऑटोमेटिकली ऊपर इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है। तो हमारा समय बच गया। अब हम क्या करेंगे, आगे डॉट लगाएंगे। अब यहाँ पे देखिए दो चीज़ हमें दिख रहा है, कंप्लीटेड और पेंडिंग। तो अब यहाँ पे हमें तो पेंडिंग देना है ना, ये हम यहाँ पे पेंडिंग दे देते हैं। तो अब हमें कंट्रोल करके और इसके ऊपर होवर करेंगे ना, तो अब देखिए हमें वन मिल रहा है, राइट। ओके ओके, अब हम यहाँ इसको सेव कर देते हैं और वापस यहाँ पे जाते हैं। ओके, तो हमें हमें देख सकते हैं स्टेटस वन मिल रहा है। अगर यहाँ पे अगर वो कंप्लीटेड होगा तो यहाँ पे स्टेटस टू मिलेगा, राइट। तो अब हमने क्या किया है, यहाँ पे नंबर स्टोर कराना शुरू कर दिया है, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रिंग स्टोर कराना सही नहीं है, ठीक है। तो ये एक तरीका हो गया इसको स्टोर करने का। तो कभी भी ऐसी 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 चीज़ें जैसे हो गया ये स्टेटस हो गया या फिर कोई लिमिट हो गई, ठीक है, ऐसी कोई भी चीज़ें हुई जो स्टैटिकली हम मैनेज कर रहे हैं उनको हम किसी फाइल में मैनेज करेंगे, ठीक है। अब अगला आता है हमारा ये स्टेटस कोड। अब स्टेटस कोड को हम कैसे मैनेज करें, सेम कांस्टेंट फाइल के अंदर से यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे लिख देते हैं इसका नाम वेब स्टेटस कोड।
ठीक है, यहाँ पे आ गए, इसको किए ये चीज़, ठीक है। अब यहाँ पे ओके, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ओके का 200, बैड रिक्वेस्ट का 400। देखिए यहाँ पे हमने ओके का 200 किया, बैड रिक्वेस्ट का 400 किया, इसको सेव किया। अब यहाँ पर हम वापस आते हैं और यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, अब यहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, अब यहाँ पे हम लिखेंगे वेब स्टेटस कोड, उसके बाद फिर डॉट ओके। अब यहाँ पे क्या जाएगा, 200। डायरेक्टली पास करने के बजाय हम क्या करेंगे कि वहाँ से पास करेंगे, तो यहाँ पे इसको 200 मिल जाएगा। और ये तीसरा है ये मैसेज। तो देखिए मैसेज यानी कि मैसेज की बात करूँ तो मैं अब यहाँ पूरे रिस्पॉन्स की बात कर लेता हूँ, ठीक है। देखिए रिस्पॉन्स आप ऐसे भी भेज सकते हैं, बट क्या होता है कि समटाइम्स हमें आ, ऐसा हो जाता है कि हाँ रिक्वायरमेंट चेंज हो जाती है कि भाई तुम जितना रिस्पॉन्स भेज रहे हो ना उसमें मैसेज आना चाहिए, डेटा आना चाहिए और डेटा के अंदर एक्चुअल डेटा होना चाहिए। कभी कभी आता है उसका डेटा की हटा के दूसरा नाम रख दो। तो अब ये जरा सोचिए 200 फंक्शंस what ever बहुत सारे डेटा है लेट सपोज, तो अगर एक चेंजेस आते हैं कि भाई इसका डेटा जो की में भेज रहे हो ना, डेटा में मत भेजो, वैल्यू करके उसका की नाम होना चाहिए। मतलब कि अगर हम यहाँ आए और यहाँ पे जो ये लिखा है डेटा ना, अगर ये रिक्वायरमेंट आ जाती है कि भाई अपनी जो सौ एपीआई बनी हुई ना, उन सौ एपीआई में ये जो डेटा भेज रहे हो उसका डेटा नहीं, इसका वैल्यू नाम होना चाहिए। तो फिर आप क्या करोगे, फिर आप मैनुअली बैठोगे, जितने भी फंक्शंस बने उन सब फंक्शंस में जाके ये डेटा चेंज करोगे। तो आपको लगता है ये सही तरीका है? देखिए JavaScript में या फिर किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में अगर आपको कोई भी चीज़ बार बार यूज़ करनी पड़े तो कृपया करके उसको बार बार मत लिखिए, उसके लिए एक फंक्शन बनाइए, उस फंक्शन में सिर्फ वैल्यू पास कीजिए और उस फंक्शन को ट्रिगर कीजिए। यही होता है एक अच्छा प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड वे, ठीक है। तो वही चीज़ हम यहाँ करने वाले हैं। अब इस चीज़ की यूज़ हम दसों जगह, पचासों जगह, सौ जगह पूरा सिस्टम में करने वाले हैं ना, तो इसके लिए हम बना देंगे एक फंक्शन। उसमें हम सिर्फ क्या पास करेंगे, उसमें हम सिर्फ पास करेंगे एक वैल्यू, जो भी वैल्यूज होंगी वो हम पास करेंगे, बाकी स्ट्रक्चर्ड प्रॉपर वहीं से जाएगा, ताकि कल को जब कोई चेंजेस है, कल को जब ये आए कि हाँ भाई डेटा की जगह वैल्यू होना चाहिए, तो हम क्या करेंगे उस फंक्शन में सिर्फ एक को हटा के वहाँ पे वैल्यू कर देंगे, डेटा को हटा के, तो पूरे सिस्टम में प्रॉपरली वर्क करेगा, राइट। तो चलिए हम इसके लिए एक फंक्शन बना लेते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पे एक फोल्डर बना लेते हैं सर्विस के नाम से, सर्विसेज, ठीक है। सर्विसेज के नाम से हमने एक फोल्डर बना लिया। अब इसके अंदर हम एक फाइल बना लेते हैं। क्या फाइल बना लेते हैं, common dot service dot J S, क्योंकि ये कॉमन सर्विस है जो यूज़ होने वाली है, ठीक है। और अगेन हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स करके और यहाँ पर हम एक क्या कर लेते हैं, यहाँ पे एक जो फंक्शन हमने बनाया वो हम यहाँ बना लेते हैं। तो फंक्शन हम क्या बनाने वाले हैं, सेंड रिस्पॉन्स, क्योंकि सेंड रिस्पॉन्स ही करेगा उसका फंक्शन में बनाना, ठीक है। अब इसमें हम क्या करते हैं, कॉल बैक फंक्शन जो है वो ऐसे रख लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप देखेंगे कि मैं क्या किया, मैंने यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट के अंदर एक की ली है और की में वो फंक्शन रखा है। तो इस तरीके से भी हम यहाँ पे एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब चाहता हूँ तो मैं पहले फंक्शन बना लेता, नीचे आके मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट्स में इस ऑब्जेक्ट के अंदर वो वेरिएबल पास करता, या फिर मैं डायरेक्टली ऐसा कर सकता हूँ, ठीक है। दोनों तरीके सही हैं। तो क्या करेंगे, हम यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आने के बाद ये जो हमारी चीज़ है ना, इसको कर लेते हैं यहाँ से कॉपी। कॉपी करने के बाद हम क्या करते हैं, वापस यहाँ आते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। तो हम यहाँ क्या क्या यूज़ कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं रिस्पॉन्स, तो हम यहाँ सबसे पहले रिस्पॉन्स ले लेते हैं। दूसरा हम क्या यूज़ कर रहे हैं, दूसरा हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे स्टेटस, कि भाई स्टेटस क्या होना चाहिए हर रिस्पॉन्स का। तो हम यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं स्टेटस, ठीक है। अब जो स्टेटस हम यहाँ यूज़ किए हैं वही हम यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे, इस जगह पे रिप्लेस कर देंगे, ठीक है।
और तीसरा हम यूज़ कर रहे हैं मैसेज, राइट। तो हम यहाँ पे लिखते हैं मैसेज। अब ये मैसेज हो गया, तो अब इस मैसेज को भी जाहिर सी बात है इसकी जगह पे हमें यहाँ पे यूज़ करना होगा, ठीक है। तो अब यहाँ दोनों सेम है तो हम यहाँ पे एक भी लिख सकते हैं, ठीक है। और तीसरा है हमारा डेटा, तो हम यहाँ पे आते हैं कॉमा लगा के लिख लेते हैं डेटा, डेटा हो गया, ठीक है। और इसको यहाँ से हटा देते हैं, ठीक है। तो अब ये प्रॉपर क्या हो गया कि जो जब भी हम इस फंक्शन को कॉल करेंगे तो हमें वहाँ से ये रिटर्न करके मिलेगा, मतलब ये रिस्पॉन्स भेज देगा, ठीक है। तो अब इसको कर लेते हैं कॉपी, यहाँ आते हैं, यहाँ आने के बाद हम करते हैं रिटर्न, इसको करते हैं ऐसे, ये यहाँ पे करते हैं। अब इसमें हम क्या क्या भेजेंगे, इसमें हम भेजेंगे रिस्पॉन्स, ठीक है। दूसरा क्या भेजेंगे, दूसरा हमारा भेजेंगे ये जो ओके स्टेटस कोड आ रहा है वो, ठीक है। तीसरा हम क्या भेजेंगे, तीसरा हमारा ये जो मैसेज है ना ये वाला, ये मैसेज हम भेजेंगे यहाँ पे ये, और चौथा हम क्या भेजेंगे टास्क डेटा, ये वाला, ठीक है। और नीचे वाला ये जो है अब हम इसको हटा देंगे इसे, ठीक है। इसको सेव करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमने वही किया है कि इस फंक्शन को कॉल किया। अभी ये फंक्शन कॉल होगा इस डेटा के साथ तो क्या होगा, वो सारी चीज़ें ओके ओके ओके। अभी इस फंक्शन को हमने यहाँ पे इंपोर्ट ही नहीं किया है, और जब तक इंपोर्ट ही नहीं करोगे तो हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, जैसा कि आपको पता है कि NodeJS में हमें इंपोर्ट करना ही पड़ता है, एक्सपोर्ट करके इंपोर्ट करना ही पड़ता है। हम यहाँ आते हैं। अब देखिए, अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये मुझे सजेशन कैसे मिल गया, तो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे इस पर आप डबल क्लिक करेंगे, कंट्रोल स्पेस मारेंगे तो आपको ये सजेशन आ जाएगा, एंटर मार दीजिएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है, ठीक है। अब हम इसको सेव कर लेते हैं, वापस से सेव कर लिए। अब हम आते हैं यहाँ नीचे पोस्टमैन में और इसको यहाँ पे कॉल करते हैं, ठीक है। कॉल कर दिया हमने। अब कॉल करने के बाद देखिए रिस्पॉन्स में कुछ भी चेंज हुआ नहीं, एज इट इज़ जैसा था वैसा है, ठीक है। अब हमारे पास रिक्वायरमेंट आ गई कि भाई हमें ये जो डेटा है ना इसको हमें करना है वैल्यू, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर आएंगे, यहाँ पर आएंगे और चुपचाप क्या करेंगे कि ये जो डेटा भेज रहे हैं ना इसको हम क्या करेंगे, वैल्यू कर देंगे और यहाँ पे लिख देंगे डेटा, ठीक है। ऐसा कर देंगे, या फिर ऐसा नहीं कर सकते तो यहाँ पे अगर हम वैल्यू कर रहे हैं ना, इस जगह वैल्यू कर रहे हैं, एक मिनट, अगर ये वैल्यू कर रहे हैं तो इसको वो कॉपी करेंगे और यहाँ पर भी वैल्यू कर देंगे, ठीक है। तो अब यहाँ सेव करेंगे और यहाँ पर आएंगे, जब इसको सेंड करेंगे तो देखिए सेम चीज़ यहाँ पे वैल्यू हो गई, राइट। तो ये ईजी हो गया। अब क्या करेंगे, ये फंक्शन अगर हज़ार जगह भी यूज़ कर रहे हो तो हमें बस एक ही जगह चेंज करना पड़ा। तो इसीलिए हम फंक्शंस को यूज़ कर रहे होते हैं कि जब भी हमें कोई डुप्लीकेशंस बार बार कोड को लिखना हो तो हम फंक्शन ही कॉल कर लेते हैं। तो अब हम बनाते हैं अपनी दूसरी एपीआई। तो दूसरी एपीआई क्या थी हमारी, गेट लिस्ट वाली, ठीक है। तो हम यहाँ क्या कर, करते हैं, यहाँ पे तो कॉपी कर लेते हैं। इसका मेथड क्या था, गेट, ठीक है। और गेट मेथड के बाद यहाँ पे क्या लिखते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं गेट, गेट के बाद ऑल टास्क, ये हो गया हमारा राउट का नाम, ठीक है। और इसका नाम क्या दे देते हैं, इसका नाम दे देते हैं गेट ऑल टास्क, ठीक है। अब इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर आते हैं और सेम यहाँ पर भी एक फंक्शन हम बनाएंगे कॉन्स्ट, इसका नाम ये रख देते हैं और रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स। अब क्या करेंगे, इसको यहाँ से एक्सपोर्ट भी करना होगा, यहाँ के इसको यहाँ से एक्सपोर्ट कर देंगे, ठीक है। तो अब ये यहाँ से एक्सपोर्ट हो गया, इसको सेव कर देते हैं, यहाँ आते हैं। अब इसको यहाँ पे इंपोर्ट भी करना पड़ेगा, तो इंपोर्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे इंपोर्ट हो गया, देखिए ऐड न्यू टास्क इंपोर्ट हुआ था, फिर अब गेट ऑल टास्क भी हम इंपोर्ट कर लिए हैं, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे सेव कर देते हैं। तो अब हमारा ये प्रॉपर राउट बन गया। देखिए कितना टाइम लगा एक एपीआई बनाने में, कितना टाइम लग रहा है, कुछ नहीं लग रहा है। कितना सिंपल है एपीआई बनाना। आपको मेथड बताना है, आपको राउट बताना है, आपको फंक्शन लिखना है, और फंक्शन हमने इधर लिख दिया, ठीक है। अब सेपरेट फाइल में सब कुछ हो रहा है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है, राउट्स अलग है, सर्विस अलग से, कंट्रोल अलग से। इसी तरह धीरे धीरे जब ये प्रोजेक्ट बड़ा होते जाता है तो हम चीज़ें सारी अलग अलग करते जाते हैं ताकि कल को सॉल्व करने में इशू ना हो। तो अब गेट ऑल टास्क के अंदर हम आगे एक मेथड लिखेंगे कि इसमें क्या चाहिए, इसमें सारे इसको, इसको सारा डेटा चाहिए, जितने भी टास्क अब तक ऐड हुए हैं ना वो चाहिए। तो हम यहाँ पे सिंपल सेंड रिस्पॉन्स करेंगे। सेंड रिस्पॉन्स करने के बाद जाहिर सी बात है ये एपीआई ओके होगी तो यहाँ पे ओके रिटर्न करेंगे, ठीक है। और उसके बाद ऑल टास्क, मतलब कि हम यहाँ पे सारे टास्क रिटर्न करने वाले हैं, इसलिए इसका नाम all task, all task actually यहाँ पे लिस्ट भी कर देते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है, लिस्ट। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे ये जो हमने यूजर टास्क एरे लिया था वो हम यहाँ पे डेटा में रिटर्न कर दे रहे हैं, राइट। कुछ करना पड़ा इसमें, ये तो एकदम सिंपल था, इसको हम सेव करते हैं, इसमें कुछ था ही नहीं, इसमें कुछ भी नहीं था। हम यहाँ पे राउट क्या करते हैं, राउट कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे राउट कॉपी कर लेते हैं। अब यहाँ पर आते हैं, इसको कर लेते हैं डुप्लीकेट टैब, ठीक है। इसको उससे पहले इसको यहाँ पे क्या कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं, ठीक है। अब ये जो डुप्लीकेट किया है इसका नाम हम क्या रख लेते हैं, इसका नाम हम रख देते हैं गेट ऑल टास्क, ठीक है। ये हमने इसका नाम रख दिया और यहाँ पे कर दिया इसको पेस्ट, ठीक है, गेट ऑल टास्क राउट हो गया। ये मेथड कौन सा था, गेट था, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे सेंड करते हैं, ओके। तो ऑल टास्क लिस्ट, यहाँ पे हमें ऑल टास्क लिस्ट मिल गया और डेटा में भी कुछ नहीं मिला, डेटा में भी कुछ नहीं मिला, क्योंकि क्या होता है बेसिकली जब भी हम सेव करते हैं ना सर्वर को, तो यहाँ पे जो ये एम टी एरे हमने ले रखा है ना, ये एम टी एरे अपडेट हो जाता है बार बार, तो जो पहले का डेटा है वो सारा रिसेट हो जाता है, ठीक है, सर्वर स्टार्ट होने पे। जब डेटाबेस से हम करेंगे तो ऐसा नहीं होगा, अभी हम फाइल के साथ कर रहे हैं इसलिए ऐसा हो रहा है। सबसे पहले यहाँ पर आते हैं और यहाँ पे ऐड न्यू टास्क है ना, इस ऐड न्यू टास्क में हम यहाँ पे टास्क ऐड कर देते हैं, ठीक है। अब ये टास्क ऐड हो गया तो इसका मतलब ये लिस्ट में दिखना चाहिए। अब हम यहाँ आते हैं और यहाँ पे गेट ऑल टास्क में आएंगे तो यहाँ देखेंगे ऑल टास्क लिस्ट, और यहाँ पे हमें ये पहला टास्क मिल गया है, राइट। उसी तरह अगर हम यहाँ पे फिर से अगर इसको ऐड करेंगे कोई दूसरा टास्क, तो हम यहाँ आएंगे तो यहाँ पे गेट करेंगे तो देखेंगे हमें यहाँ पे दो टास्क मिल गए हैं, जिसकी एक की आईडी वन है, एक की आईडी। तो फाइनली दो एपीआई हमारी बन गई है, फटाफट बाकी की तीन एपीआई बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे आते हैं, इसको यहाँ पे कॉपी करते हैं, तो गेट मेथड ये भी रहेगा। अब गेट यहाँ पे है ना, गेट यहाँ पे हो जाएगा सिंगल टास्क, यहाँ पे सिंगल टास्क की डिटेल चाहिए, या फिर हम यहाँ इसका नाम क्या रख सकते हैं, गेट टास्क डिटेल, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पर भी हम ऐसे ही नाम रखते हैं, गेट टास्क डिटेल, ठीक है, गेट टास्क डिटेल। इसको कॉपी करते हैं, सेव करते हैं और यहाँ पर आते हैं। एरर तो पता ही हमें क्यों आ रही है, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं किया है। यहाँ पर आते हैं ये कर लेते हैं, ठीक है। और गेट टास्क जो डिटेल है इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे आके ये पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो अभी ये एरर यहाँ से चली जानी चाहिए, क्यों नहीं जा रही है? ओके ओके, क्योंकि हमने यहाँ पे अभी इसको इंपोर्ट नहीं किया, ठीक है। अब ये एरर यहाँ से चली जाएगी, चली गई। अब गेट टास्क डिटेल में क्या होगा कि किसी भी टास्क की आईडी ले लो और उसकी डिटेल भेजो, ठीक है। तो अब हमको उसके लिए जाहिर सी बात है रिक्वेस्ट में लेना पड़ेगा, तो हम काम करते हैं, ये जो है गेट मेथड है, ठीक है। तो हम काम करते हैं ना यहीं पे ले लेते हैं, किस पे ले लिया जाए, पैरम्स में ले लेते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं टास्क आईडी, ठीक है। इसका मतलब है कि अब राउट कॉल करते समय यहाँ पे हम जो आईडी देंगे ना उसी की डिटेल हमको यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। तो यहाँ आते हैं वापस, आपको बताया था कि अगर पैरम्स में कोई डेटा हो तो हमको कैसे लेना होता है, कैसे लेना होता है, आइडिया है सबको। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे task ID request dot params. हाँ, आप देख रहे होंगे कि ये कोडिया हमें सब कुछ सजेस्ट कर दे रहा है प्रॉपरली, क्योंकि यार वो ए आई इंटेलिजेंसी पे चलता है, तो उसको सब पता चल जाता है कि मैंने टास्क का नाम क्या रखा है, तो उसके बेसिस पे मैंने क्या बनाया क्या नहीं, तो उसके हिसाब से ये सजेस्ट कर दे रहा है बाय द वे. तो ये आपको बहुत हेल्प करेगा अगर आपको नॉलेज है तो, क्योंकि कई बार ये गलत डिसीजन भी देता है, तो आप उसको ओके मत कर दीजिएगा, टाइम मार के कर दिए, फिर आप परेशान हो जाओगे अगर आपको चीज़ें नहीं आएंगी। तो इसलिए चीज़ें आनी ज़रूरी है, फिर इसका यूज़ तो आप बाद में भी कर सकते हो। तो समझने की कोशिश करो कि query, params, body, send response, ये वो कैसे काम करता है, कैसे इंपोर्ट होता है, ये सारी चीज़ें आप ध्यान से देखो, समझो, सीखो, ठीक है, सब हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं, टास्क आईडी में मिल गई। अब इस टास्क की डिटेल चाहिए हमें, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, देखिए इस पर ध्यान मत दीजिए, साला बार बार सजेशन दे दे रहा है। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ आते हैं, तो इसके लिए आप ज़रा सोचिए क्या आप क्या कर सकते हैं, आपके पास क्या आइडिया है। हम यहाँ पे ये हमारा डेटा इसमें स्टोर हो रहा है, इसमें से हमें आईडी के बेस पे कोई एक डेटा चाहिए, तो क्या हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, हम यहाँ यूज़ कर सकते हैं फाइंड। JavaScript में एक फाइंड मेथड होता है, हालांकि मोंगोडीबी में भी होता है, बट हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं तो नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ लिखते हैं कि कॉन्स्ट टास्क डेटा, ठीक है, and equal to user task में से फाइंड करो। क्या फाइंड करो, यहाँ पे हम क्या फाइंड करना है, अब यहाँ पे यहाँ पे इसको कंडीशन देंगे कि भाई आ, जो जो टास्क हमें मिल रहा है ना, जो टास्क आएगा ना बारी बारी से, उसमें क्या होना चाहिए कि जिस भी टास्क की टास्क आईडी, ठीक है, अगर टास्क आईडी जो है वो हमारे जो टास्क आईडी हमको मिल रहा है रिक्वेस्ट में उसके बराबर है, तो वो डेटा ले आओ यहाँ पे, वो टास्क डेटा में आ जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम सीधा इस रिस्पॉन्स को कॉपी करते हैं, पेस्ट करते हैं। अब यहाँ चेंज क्या क्या करना है, रिस्पॉन्स वही रहेगा, ओके वही रहेगा, ऑल टेक्स्ट डिटेल यहाँ पे ऑल ऑल टास्क लिस्ट नहीं होगा, यहाँ पे होगा, यहाँ पे हो जाएगा task detail, detail paste paste सक्सेसफुली, ओके, यहाँ थोड़ा स्पेस मिस आउट हो गया, ठीक है, सक्सेसफुली, ठीक है। तो ये हो गया आ, हमारा ये। अब यहाँ पे क्या होगा, ये टास्क डेटा है ना, इसको यहाँ पे रिप्लेस कर देते हैं, ये हो गया, ठीक है, टास्क डेटा। अब हम इसको सेव करते हैं। तो चलिए जल्दी से इसे टेस्ट भी कर लेते हैं। अब हम यहाँ आते हैं, नया टैब ओपन करते हैं, पिछले टैब से पहले यूआरएल को कॉपी कर लेते हैं पूरा, यहाँ पे पेस्ट कर दिया हमने। अब क्या करेंगे, गेट ऑल टास्क तो था नहीं, यहाँ पे क्या था, गेट टास्क डिटेल, यही था ना शायद, एक बार देख लेते हैं अपन क्रॉस चेक करके। गेट टास्क डिटेल, हाँ जी हाँ जी यही था, ठीक है, गेट टास्क डिटेल, ठीक है, गेट मेथड से हम कॉल कर रहे हैं। और अब हमें बॉडी वॉडी में इसमें कुछ नहीं देना है, इसमें हमें पैराम्स में देना आईडी। तो हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पे हम देंगे जो भी आगे देंगे वो होगी आईडी, ठीक है, यानी कि ये चीज़, ठीक है, ये ये होगी हमारी आईडी, मतलब कि ये बेसिकली होगी, ये होगी हमारी आईडी, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये लिखने की ज़रूरत नहीं भी है, मतलब हम इसके बिना भी काम चला सकते हैं, हम यहाँ पे डायरेक्ट वैल्यू पास कर देंगे, ठीक है। तो अब लेट सपोज कि पहले हम ऐड कर लेते हैं कुछ, ठीक है। तो हम यहाँ पे ऐड कर लिए हैं इसको, अब इसकी टास्क आईडी वन है, ठीक है। अब हम चाहते हैं कि ये टास्क वन की डिटेल हमें मिले, तो हम यहाँ आएंगे और यहाँ पे हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे वन लिख लेंगे। अब हम इसको जब सेंड करेंगे तो हमें टास्क वन की डिटेल मिलनी चाहिए। ये देखिए टास्क वन की डिटेल मिल रही है। वापस से हम यहाँ आते हैं, सेव करते हैं और यहाँ पे टास्क टू मिल गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे टू, ठीक है, और यहाँ पे सेंड करेंगे तो हम यहाँ देखेंगे कि हमें टास्क टू की डिटेल मिल गई है, ठीक है। लेकिन लेट सपोज कि अगर कोई ऐसी आईडी डाल रहे हैं जिसकी डिटेल नहीं है तो क्या होगा, लेट सपोज हम यहाँ थ्री डाल रहे हैं जो कि अभी है ही नहीं, तो हमें यहाँ मिल रहा है task detail fetched successfully but data नहीं मिल रहा है। बट ये नहीं होना चाहिए, जब कोई टास्क डिटेल ना हो तो बेसिकली हमें क्या मिलना चाहिए, हमें मिलना चाहिए एक रिस्पॉन्स कि भाई no task detail with this ID, ऐसा कुछ हमें मैसेज जाना चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम करेंगे कि भाई अगर यहाँ पे हम कंडीशन डाल देते हैं कि इफ़ अगर टास्क डेटा नहीं होता है, ठीक है, तो क्या करना है, कॉपी करना है इसको, यहाँ पेस्ट करना है। अब इसको यहाँ पे रिस्पॉन्स चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या आएगा, आ, यहाँ पे बैड रिक्वेस्ट कर सकते हैं, या फिर हम एक काम करते हैं स्टेटस कोड में जाते हैं। अब यहाँ पे यहाँ पे आते हैं और इसका नाम दे देते हैं नॉट अंडरस्कोर फाउंड, ठीक है। तो यहाँ पे इसको क्या कर देते हैं फोर ज़ीरो फोर सेव कर देते हैं, ठीक है। वापस यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे अब क्या कर देंगे हम, नॉट फाउंड, ठीक है, क्योंकि हमें मिला ही नहीं है, हमें कुछ डेटा मिला ही नहीं है। अब यहाँ क्या है कि अगर भाई ये टास्क डेटा नहीं मिलता है तो ये रिटर्न करा दो, तो जाहिर सी बात है टास्क डेटा में कुछ नहीं जाएगा, यहाँ पे एम्प्टी चला जाएगा, ठीक ठीक है। और यहाँ पे मैसेज चेंज कर देते हैं, मैसेज क्या कर देते हैं कि no task available for this ID, ठीक है। सेव कर लेते हैं, वापस यहाँ आते हैं, सेंड करते हैं, no task available for this ID, ठीक है, मिल रहा है, क्योंकि अभी थ्री के लिए क्या वन के लिए भी नहीं होगा। चलिए हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, हम यहाँ ऐड कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ आते हैं, अब यहाँ पे हम वन के लिए देखते हैं, तो वन के लिए हमें क्या मिल रहा है, वन के लिए हमें डेटा मिल रहा है, लेकिन जब अगर वही हम टू के लिए करेंगे, जैसे बात टू है नहीं, तो टू के लिए हमें no task available for this ID, right. तो ऐसी ही हमें चीज़ें मैनेज करानी होंगी। देखिए अभी ये वीडियो का पर्पज़ है कि आपको स्ट्रक्चर बताना, ठीक है, इसी वजह से मैं आपको एक प्रॉपर एपीआई बना के उसका स्ट्रक्चर बता रहा हूँ कि कैसे स्ट्रक्चर फॉलो होगा, कैसे क्या चीज़ें होंगी, किस फाइल में क्या क्या चीज़ें हम रखते हैं, ताकि जब हम अभी आगे चल के अपना डेटाबेस इंप्लीमेंट करें और एकदम प्रॉपरली कोई एक प्रोजेक्ट बनाएं जो रियल प्रोजेक्ट हो, तो उसमें आपको कोई भी दिक्कत ना हो, ठीक है। ओके, तो हमारे यहाँ पे तीन एपीआई बन चुकी है, फटाक से दो एपीआई बना लेते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक अपडेट टास्क डिटेल लेते हैं और यहाँ पर एरो फंक्शन बना देते हैं, और इस एरो फंक्शंस के अंदर सेम चीज़ वही रिक्वेस्ट कॉमा रिस्पॉन्स, और इस अपडेट टास्क डिटेल कॉपी करते हैं, यहाँ आते हैं, यहाँ पेस्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ यहाँ पे एक्सपोर्ट कर दिया है, फटाक से इसको यहाँ पे इंपोर्ट भी कर लेते हैं। तो इंपोर्ट करने के लिए ये, और यहाँ पे मेथड इंपोर्ट, एक मिनट पर इसको इंपोर्ट करते हैं, एक एक काम करते हैं, एक एक काम, एक एक काम करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आते हैं, इस राउट का नाम चेंज कर देते हैं, अपडेट टास्क डिटेल, ठीक है। टास्क आईडी तो हमको लेनी ही है तो यहाँ से लेंगे। उसके बाद यहाँ पर गेट के बजाय यहाँ पे पुट, ठीक है, हम यहाँ पुट मेथड यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो अब ये हो गया, यहाँ पे राउट बन गया, यहाँ पे कंट्रोलर बन गया। चलिए कंट्रोल के अंदर फटाक से कोड लिखते हैं, थोड़ा मैं स्पीड में कर रहा हूँ अब, क्योंकि आपको ऑलरेडी मैंने तीन पे बता दिए, तो अब आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा कि कैसे होगा, ठीक है। तो हम यहाँ दो चीज़ें लेंगे, हम यहाँ पर जो टास्क आईडी है वो पैराम से ले रहे हैं, लेकिन हम जो स्टेटस है ना वो यहाँ पे हम बॉडी से ले रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको हर तरीके की चीज़ें करके दिखा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। अब हम यहाँ दो चीज़ों से भी डेटा ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि एक बार में हमको एक ही जगह से ले रहा हूँ, नहीं, एक बार में हम दो जगह से डेटा ले सकते हैं। तो हम आईडी ले रहे हैं पैराम से, स्टेटस ले रहे हैं बॉडी से, ठीक है। अब ये दो की हम ले रहे हैं और डिस्ट्रक्चर भी कर रहे हैं। तो इसको अब हम क्या करेंगे, हमको स्टेटस अपडेट करना है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, स्टेटस अपडेट करने के लिए हम यहाँ पे लिखते हैं const task data dot user task dot find, find के बाद हम क्या लिखेंगे, टास्क। तो क्या कर रहे हैं हम, सबसे पहले भी टास्क को निकाल रहे हैं कि भाई टास्क और जिस किसी की भी task dot task ID task ID के बराबर, मतलब ये जो डेटा मिल रहा है इसके बराबर। अब हमको क्या मिलेगा कि वो टास्क तो मिल जाएगा, ठीक है। टास्क डेटा को ना यहाँ पे अपडेट कराना, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे कि task data, task data dot status. क्या करना है इसका स्टेटस, इसका स्टेटस क्या करना है हमें जो वहाँ से मिल रहा है। अब यहाँ से क्या मिलेगा हमें, ये देखिए यहाँ से या तो हमें वन मिलेगा या तो टू मिलेगा। वन का मतलब है कि हमें पेंडिंग रखना है, टू का मतलब है कि हमें क्या कराना है, कंप्लीट कराना है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पे देखेंगे कि भाई जो स्टेटस है, जो स्टेटस है वो अगर हमें टास्क स्टेटस डॉट कंप्लीटेड मिल रहा है, देन देन क्या करना है, then task status dot हमको यहाँ पे कर देना है कंप्लीटेड, और अदरवाइज हमको यहाँ पे करना है कि भाई टास्क स्टेटस डॉट पेंडिंग। अगर वो स्टेटस कंप्लीटेड नहीं मिल रहा तो स्टिल हमको उसको पेंडिंग में ही रखना है, ठीक है, उसमें और कोई चेंजेस नहीं करने हैं। ये हम क्या कर रहे हैं, स्टेटस अपडेट करा दे रहे हैं, ठीक है। Let suppose title and description भी मिल रहा है बॉडी में, अगर वो भी अपडेट करने के लिए हमें यहाँ मिल रहा है, हम यहाँ लिख लेते हैं टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन, क्योंकि हम ये भी तो अपडेट करा सकते हैं। अगर कोई यूज़र अगर टाइटल डिस्क्रिप्शन ऐड कर दिया, उसको अपडेट करना है तो वो भी तो हम करा सकते हैं ना, राइट। तो वो हम यहाँ पे करेंगे। तो इसके लिए क्या करेंगे, अब देखिए क्या है कि स्टेटस अगर मिले चाहे ना मिले, अब हम यहाँ पे क्या कर दिए कि भाई अगर स्टेटस हमको इस कंप्लीटेड के बराबर मिलता है तो ही हमको कंप्लीटेड कराना है, और अगर वो नहीं मिलता है तो जाहिर सी बात है यहाँ पे अनडिफाइंड मिलेगा तो भी एल्स में जाएगा, मतलब वो पेंडिंग ही रहेगा, फिर स्टिल हमें कोई चेंजेस नहीं करने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे टास्क डेटा डॉट टाइटल, ठीक है। टाइटल में क्या करेंगे कि भाई अगर टाइटल आ रहा है, टाइटल मिल रहा है, ठीक है, तो क्या करना है, हमें टाइटल रखना है, अदरवाइज जो पुराना टाइटल है ना वही स्टोर करा दो, ठीक है। ये चीज़ करना है हमें कि हमें क्या करना है कि टास्क डेटा जो है उसमें जो टाइटल है उसको उसमें क्या स्टोर कराना है, उसमें अगर टाइटल मिल रहा है तो ये टाइटल स्टोर कराना है वाला, और अगर टाइटल नहीं मिल रहा है तो वो जो पुराना वाला टाइटल था ना वही स्टोर करा रहने दो वापस से, ठीक है। अभी क्लियर है ये चीज़। अच्छा, इसको करने का ना मैं आपको एक और बढ़िया तरीका बताता हूँ। इसको यहाँ से हटा देते हैं और यहाँ पे ये लगा देते हैं ऑप्शन। तो अगर अब ये डेटा होगा तो ये स्टोर होगा, अगर ये डेटा नहीं होगा तो ये वाला स्टोर होगा, ठीक है। सेम इसी तरह हम डिस्क्रिप्शन के लिए भी कर लेते हैं। देखिए एक चीज़ को करते हैं कि ना बहुत सारे तरीके होते हैं, तो जो आपको बेटर लगे आप उस तरीके से कर सकते हो, ठीक है। बेटर लगने से ही नहीं मतलब है, बेटर होना भी चाहिए, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे भी अपडेट कर देते हैं और यहाँ पर भी अपडेट कर देते हैं, ठीक है। तो अब ये क्या हुआ, बेसिकली ये टास्क डेटा पूरा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो अब, अब ये अपडेट हो गया है। अब हमको क्या करना है, नीचे चुपचाप इसको रिस्पॉन्स भेज देना है। क्या रिस्पॉन्स भेज देना है, यहाँ पे आते हैं कि भाई ओके हो गया है ये प्रॉपरली, और टास्क डिटेल अपडेटेड, यहाँ पे अपडेटेड सक्सेसफुली, ठीक है, और टास्क डेटा भेज देंगे, बस सिंपल सा हो गया। लेकिन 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 यहाँ पर भी सेम केस होगा ना कि अगर वो आईडी से टास्क डेटा नहीं मिला जिसको हम अपडेट कर रहे हैं, लेट सपोज कि यूजर ने क्या किया, कोई ऐसी आईडी डाल दी जो है ही नहीं, उसको अपडेट करने के लिए, तो हम क्या करेंगे भाई वापस से सेम चीज़, यही चीज़ हम ऐसे कर देंगे और ये काम हो जाएगा, ठीक है। अब हम इसको सेव करते हैं, उसको चलिए फटाक से टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आते हैं, नेक्स्ट करते हैं और पिछले वाले में आके पहले इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पे आके पेस्ट करते हैं, मेथड को पुट करते हैं और यहाँ पे गेट था ना, यहाँ पे लिख देते हैं अपडेट टास्क डिटेल, ठीक है। और हमें लेट सपोज नंबर एक को अपडेट करना है, यहाँ पे बॉडी में आते हैं, रॉ में आते हैं, जेसन हो गया। अब यहाँ पे आते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं। देखिए जितना शॉर्ट कर सको ना चीज़ों को उतना करना चाहिए यार, यही एक डेवलपर की निशानी होती है। इसको काम चोरी नहीं कहेंगे आप, ठीक है, इसको दिमाग से की हुई चीज़ें बोलते हैं <laughs> ठीक है। तो चलिए स्टेटस हो गया, और स्टेटस में मैंने आपको बताया था वन होगा या फिर टू होगा। टू का मतलब कंप्लीट, वन का मतलब कि पेंडिंग, और कुछ भी नहीं देंगे तो भी वो पेंडिंग में ही रहेगा, जैसे कि आपको पता है, ठीक है। तो अभी के लिए मैं कंप्लीट वाला यहाँ पे टू कर देता हूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पर कोई डेटा तो है नहीं, हम अपडेट किस चीज़ को करेंगे, जाहिर सी बात है। तो हम यहाँ पर आते हैं ऐड न्यू टास्क में, यहाँ पे इसको कॉल करते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ कि ये डेटा ऐड हो गया, ठीक है। अब इसकी टास्क आईडी वन है, अब मैं इसका स्टेटस मैं वन से टू करना चाहता हूँ, राइट। तो यहाँ मैं आता हूँ, और यहाँ पे क्या करता हूँ, टास्क आईडी यहाँ पे मैंने वन दी है और इसका स्टेटस वन से टू करना चाहता हूँ, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन और टाइटल अभी के लिए मैं हटा देता हूँ, ठीक है, सिर्फ स्टेटस अपडेट करता हूँ। तो यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं सेंड करता हूँ। सेंड किया तो अब देखिए यहाँ पे टू मिल गया, यहाँ पे वन मिल गया, मतलब स्टेटस अपडेट हो गया। इसको चेक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं कि डिटेल्स वाले एपीआई में आते हैं, यहाँ पे अपन वन करते हैं और वन करने के बाद इसको सेंड करते हैं। तो सेंड करने पे क्या हुआ, ये देखिए स्टेटस टू मिल गया, अपडेट हो गया ना, हो गया ना अपडेट, अपडेट कर रहा है ना। लेकिन अगर कोई ऐसी हम की भेज देते हैं कि जो एग्जिस्ट नहीं करती, लेट सपोज अगर मैं टू भेजता हूँ और सेंड करता हूँ तो यहाँ पे मिल रहा है no task available for this, मतलब कोई ऐसा टास्क जो आप अपडेट करने की कोशिश कर रहे हो जो है ही नहीं, तो आपको यही मिलेगा। और अब अगर हम डिस्क्रिप्शन भी अपडेट करना चाहें, यहाँ पे हम आते हैं वापस से वन करते हैं और यहाँ पे जो फर्स्ट टाइटल है इसको सिर्फ हम टाइटल करना चाहें, ठीक है, और यहाँ पे सेंड कर देते हैं, ठीक है। तो ये टाइटल हो गया। इसको चेक करने के लिए हम डिटेल्स वाले में आते हैं, फिर से करते हैं, तो ये देखिए हमारा टाइटल अपडेट हो गया, टाइटल डिटेल्स में, ठीक है। और हमें मैसेज भी प्रॉपर मिल रहा है कि टास्क डिटेल अपडेटेड सक्सेसफुली। यहाँ तो कोई दिक्कत आई होप नहीं होगी क्योंकि सब कुछ बहुत क्लियर है। ये एरर क्यों आ रही है भाई, हटा देता हूँ, ठीक है, ये कुछ नहीं है, इग्नोर कीजिएगा इसको, ठीक है। तो अब हमारी यहाँ पे चार APIs बन गई हैं। अब फाइनली डिलीट की एपीआई है भाई, सब कुछ बन गया है तो मामला साफ करने की भी तो एपीआई होनी चाहिए ना। तो यहाँ पे डिलीट की एपीआई फटाक से बना लेते हैं हम, डिलीट टास्क, ठीक है, और सॉरी इक्वल टू, उसके बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स ले लेंगे, ठीक है, और इस डिलीट टास्क को कॉपी करते हैं, यहाँ आते हैं पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं, यहाँ आते हैं कॉपी करते हैं। सबसे पहले इसका मेथड चेंज करेंगे, मेथड क्या होगा, डिलीट, डिलीट टास्क, ठीक है, और यहाँ पे टास्क आईडी हम लेंगे, ठीक है, और यहाँ पे ये डिलीट टास्क इसको इंपोर्ट कर लेते हैं ऊपर से, ठीक है, डिलीट टास्क हो गया, सेव कर लेते हैं, राउट बन गया, कंट्रोलर बन गया। अब इसके अंदर हम लिखेंगे लॉजिक। तो अब लॉजिक लिखने के लिए फिर से इसमें क्या करना पड़ेगा, टास्क आईडी जैसे हमें चाहिए, तो यहाँ पे लिखेंगे कॉन्स्ट, यहाँ पे लिखेंगे टास्क आईडी, इसको रिक्वेस्ट पैराम से ले लेंगे जैसा कि हमेशा करते आ रहे हैं, ठीक है। अब इसको हमें को करना है डिलीट। तो डिलीट करने के लिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको जरा सोचिए, दिमाग लगाइए। देखिए डिलीट करने के लिए हम बेसिकली ये भी कर सकते हैं कि उस ऑब्जेक्ट को प्रॉपर वहाँ से निकाल दें, लेकिन निकालने पे क्या इशू होगा, निकालने में इशू आएगा आईडी का, क्योंकि जब भी हम निकालेंगे तो लेंथ हो जाएगी छोटी, लेंथ छोटी हो जाएगी तो हो सकता है यहाँ बहुत चांसेस हैं कि सेम आईडी के ही तीन चार टास्क बन जाए, पांच टास्क बन जाए सेम आईडी की, क्योंकि क्या होगा हम निकाल रहे हैं तो लेंथ छोटी हो जाएगी, लेंथ छोटी हो जाएगी तो फिर उसमें प्लस वन करेंगे तो हो सकता है कि वो जो पुराना आईडी बना था उसी के बराबर हो जाए, ठीक है। तो ये निकालने वाला मेथड तो बिल्कुल भी सही नहीं है। तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम एक काम कर सकते हैं, हम एक और की स्टोर कराएं इस डिलीटेड के नाम से, ठीक है। जब हम यहाँ ऐड कर रहे हैं टास्क को ना, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इज डिलीटेड के नाम से एक और की स्टोर करा रहे हैं, उसको फॉल्स रख रहे हैं कि मतलब ये डिलीट नहीं हुआ है। इसको कहते हैं सॉफ्ट डिलीट। अगर हम टेक्निकल भाषा में कहें तो इसको कहते हैं सॉफ्ट डिलीट, कि जब भी बंदा डिलीट करे ना तो इसको हम सिर्फ की अपडेट करा के ट्रू कर देंगे, राइट। तो उसमें एक्चुअल में डेटा डिलीट नहीं होगा, सिर्फ की अपडेट होगी, ठीक है। अब इससे पता चल जाएगा कि कौन सा डिलीट हुआ है कौन सा नहीं। लेकिन अब इसके बेसिस पे आगे भी चेंजेस आएंगे, जैसे कि गेट ऑल टास्क। अब गेट ऑल टास्क में डिलीटेड टास्क ना जाए, सिर्फ नॉन डिलीटेड टास्क जाए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए हम यहाँ पे करेंगे, सबसे पहले यहाँ बना लेंगे कॉन्स्ट नॉन डिलीटेड टास्क, ठीक है। उसके बाद यूज़र टास्क कर देंगे और इसमें लगा देंगे अपन फिल्टर। अब फिल्टर में क्या करेंगे, ई ले लेते हैं, सॉरी सॉरी यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे ई ले लेते हैं। अब क्या करेंगे कि भाई इसका जो है इज डिलीटेड जो है वो अगर फॉल्स है वही डेटा इसमें आना चाहिए नॉन डिलीटेड, नॉन डिलीटेड टास्क में। इसमें गलत है क्या कुछ, ओके ओके टी कैपिटल नहीं, इसकी वजह से ऐसा आ रहा है, ठीक है। तो नॉन डिलीटेड टास्क को कॉपी करते हैं, यहाँ पे पेस्ट करते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, वो सारे टास्क जाएंगे जो कि एग्जिस्ट करते हैं, जो डिलीट नहीं हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पर भी सेम कर देते हैं, कोई ऐसी आईडी बंदा डालता है जिसकी डिटेल्स वो गेट करना चाहता है, ठीक है, तो उसके लिए भी कंडीशन होनी चाहिए, राइट। तो उसके लिए भी यहाँ क्या करते हैं अपन, एक काम करते हैं, इसको कॉपी कर लेते हैं और कॉपी करके यहाँ पेस्ट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ क्या करेंगे कि भाई जो टास्क डेटा है वो अगर इस डिलीटेड ट्रू है तो इस इफ कंडीशन के अंदर आ जाएगा, ठीक है, इस इफ कंडीशन के अंदर आ जाएगा। तो, तो यहाँ पे हम रिटर्न क्या करेंगे, this task has been deleted, sorry sorry deleted, ठीक है। तो ये यहाँ पे एरर थ्रो हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद हम नीचे आते हैं अपडेट टास्क डिटेल, तो सेम चीज़ सेम चीज़ सेम चीज़ ये यहाँ पे कॉपी करते हैं और अपडेट करने से पहले ना जो टास्क है ही नहीं उसको, जो डिलीट हो चुका है उसको अपडेट क्यों करना भाई, ठीक है, वो चीज़ें हम यहाँ भी दे देंगे। अब डिलीटेड टास्क की बात आई है, ठीक है। अब हम यहाँ पे इसको डिलीट करना है, तो डिलीट करने के लिए अब हमारे लिए आसान हो गया ना, अब हम उस ऑब्जेक्ट को हटाएंगे नहीं उस एरे के अंदर से, उस ऑब्जेक्ट की बस उस की को अपडेट कर देंगे, इस डिलीटेड जो की है ना उसको सिर्फ अपडेट कर देंगे। तो उसको अपडेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सेम सिनेरियो, इसको इतना कॉपी कर लेते हैं, बार बार लिखना क्योंकि ज़रूरत है भाई साहब, इसको लिख लेते हैं ना, टास्क डेटा हमें मिल जाएगा यहाँ से इजिली। अब टास्क डेटा नहीं मिलेगा तो ये एरर थ्रू हो जाएगी, और टास्क डेटा अगर मिल गया तो हम क्या करेंगे कि भैया टास्क डेटा जो इस डिलीटेड की है ना उसको ना ट्रू कर लो, बस इतना काम करना है आपको, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, नीचे एक, एक नीचे क्या करना है, रिस्पॉन्स रिटर्न करना है, जिसमें क्या लिखेंगे भाई ओके है सब कुछ, टास्क यहाँ पे लिखेंगे डिलीटेड सक्सेसफुली, ठीक है। और जब जो चीज़ डिलीट हो गई उसका डेटा क्यों भेजना भाई, नहीं भेजेंगे डेटा उसका, वो डिलीट हो चुका है, सेव करते हैं, ठीक है। अब आइए इस आखिरी एपीआई की भी फटाक से टेस्टिंग कर लेते हैं। यहाँ आते हैं, सबसे पहले इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ आते हैं, इसका नाम रख रखे थे शायद डिलीट टास्क, ठीक है, डिलीट टास्क डिटेल का जो सेक्शन है ये नहीं होगा, ठीक है। अब सबसे पहले हम टास्क को ही ऐड करते हैं, ठीक है। अब ये टास्क है, इसको ऐड करते हैं, ऐड किया तो ये ऐड हो गया टास्क हमारा, ठीक है। अब देखिए ये की भी आ रही है इज डिलीटेड फॉल्स, ठीक है। अब क्या करेंगे, आ, जब ऐड हो गया है तो हमको ये टास्क डिलीट करना है, रुकिए पहले इसको गेट करके देखते हैं, गेट हो रहा है प्रॉपर, यहाँ पे आते हैं, ये देखिए प्रॉपर हमें मिल रहा है, ठीक है। अब अगर जैसे मैं इसको डिलीट करूँ तो यहाँ पे नहीं मिलना चाहिए, तो हम यहाँ आते हैं और ये वन है, सब कुछ प्रॉपर है, डिलीट टास्क है, मैं इसको यहाँ पे मेथड अपडेट करके डिलीट कर देता हूँ और इसको यहाँ पे सेंड करता हूँ, तो टास्क डिलीटेड सक्सेसफुली, राइट, ये तो मिल गया है। क्या अब ये हमें यहाँ मिलेगा, देखते हैं।
This task has been deleted. देखा आपने, देखा आपने ये कितना प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब हमें वो टास्क नहीं मिल रहा है क्योंकि हमने वो डिलीट किया, बट एक्चुअल में वो डिलीट नहीं हुआ है, उसका सिर्फ स्टेटस अपडेट हुआ है, राइट। तो इस तरीके से हमने ये हैंडल कर लिया ईजी वे में और बहुत ही अच्छे तरीके से। तो देखिए ये सब लॉजिक आपको सोचना पड़ेगा कि हम क्या करें, बेटर अप्रोच क्या होगी, क्या करने से क्या इशू आएगा। जैसे मैंने वो सोचा ना कि हाँ अगर मैंने ऑब्जेक्ट हटा देता, अगर उस एरे से, ये जो एरे है ऊपर, इस और एरे में से अगर मैं ऑब्जेक्ट ही डिलीट कर देता तो आईडी में इशू आ जाता, तो ये मैंने सोचा ना। तो यही है डेवलपर्स का काम, उन्हें सोचना होगा, उन्हें लॉजिक लगाना होगा, आपको भी सोचना होगा, लॉजिक लगाना होगा। यही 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 सारे टास्क होते हैं जो एक डेवलपर के लाइफ में होते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये पांचों एपीआई बहुत अच्छे से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। हमने routing देख लिया, हमने कंट्रोलर देख लिया, हमने सर्विसेज देख ली, ठीक है। अब हमको देखना है इसमें फाइनली Validation कि भाई हमें अगर टाइटल में स्ट्रिंग चाहिए तो स्ट्रिंग ही चाहिए और वो मिलनी भी चाहिए, वो रिक्वायर्ड फील्ड होनी चाहिए। फ्रंट एंड से Validation तो होता ही है, लेकिन बैक एंड से हमें अपनी तरफ से एक Validation रखना ज़रूरी है। हम किसी भी डेवलपर्स में डिनाई नहीं कर सकते कि हम फ्रंट एंड से वैलिडेट होगा नहीं होगा। बैक एंड में श्योरिटी, अगर हम बैक एंड डेवलपर है तो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हमें बैक एंड की APIs को वैलिडेट करना होगा, ठीक है। तो हम क्या करना है, इन सारी APIs को वैलिडेट करना है। अब Validation कैसे कर सकते हैं, तो देखिए इसमें हम अपना यूज़ करने वाले एक पैकेज जिसका नाम है Express वैलिडेटर, ठीक है। तो हम यहाँ पे उसको इंस्टॉल कर लेंगे N P M I Express validator. यहाँ पे Express वैलिडेटर का यूज़ करके हम यहाँ पे वैलिडेट करने वाले हैं। अब कैसे करेंगे, तो बेसिकली हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया Express वैलिडेटर, इंस्टॉल भी हो गया है। हम एक फंक्शन बनाएंगे, एक मिडल वेयर बनाएंगे। मिडल वेयर मतलब बीच का फंक्शन जो राउट एंड कंट्रोलर के बीच में हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। वो क्या करता है, वो वैलिडेट करेगा, अगर वहाँ पे कोई भी इशू होगा तो वो वहीं से रिटर्न करा देगा, और अगर सब कुछ प्रॉपर होगा तो कॉल बैक फंक्शन की तरह नेक्स्ट करके उसको इसमें पास कर देगा, ऐड न्यू टास्क में या फिर गेट ऑल ट्रैक में, इनके बीच में यूज़ करेंगे, उनमें पास कर देगा अगर सब कुछ सही है। देखिए परेशान मत होइए, हम अभी करते हैं, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो उसको करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे एक फोल्डर बना लेते हैं मिडलवेयर के नाम से, और इसके अंदर हम एक फाइल बना लेते हैं validation dot middleware dot J S, ठीक है, हो गया। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें एक बनाते हैं न्यू टास्क Validation, मतलब जो सबसे पहली एपीआई थी ना उसके लिए हम Validation बनाना चाह रहे हैं। तो अब कैसे बनाएंगे Validation, तो उसके लिए देखिए सबसे पहले हमें एक एरे बनाना पड़ता है, क्योंकि जो Validation हम लिखेंगे ना इसमें एक Validation तो नहीं होगा, इसमें मल्टीपल Validation होंगे, ठीक है। तो हम एज अ एरे के फॉर्म फॉर्म में वो बनाएंगे और उस एरे को कहाँ पास करेंगे, उस एरे को हम पास करेंगे इन दोनों के यहाँ पे बीच में, जो एज अ मिडल वेयर काम करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर आते हैं वापस, और सॉरी यहाँ पे आते हैं वापस, और यहाँ पे अब हम काम करना शुरू करते हैं। तो देखिए हम डेटा किस में ले रहे हैं, हम डेटा बॉडी में ले रहे हैं, तो हमें बॉडी को वैलिडेट कराना पड़ेगा, राइट। बॉडी में वैलिडेट कराना पड़ेगा। अब बॉडी में हम क्या क्या डेटा ले रहे हैं, हम यहाँ आते हैं देखते हैं, हम बॉडी में दो डेटा ले रहे हैं, टाइटल और डिस्क्रिप्शन। मतलब हमें टाइटल और डिस्क्रिप्शन को वैलिडेट कराना होगा, ठीक है। वो कैसे कराएंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले बॉडी। अब ये बॉडी आएगी कहाँ से, तो हम ऊपर चलते हैं सबसे पहले यहाँ पे, यहाँ पे लिखते हैं कॉन्स्ट, कॉन्स्ट ये लेते हैं, और ये लेने के बाद यहाँ पे इक्वल टू रिक्वायर, और यहाँ पे लिखेंगे Express वैलिडेटर, ठीक है। और यहाँ पर अब जो है हम लिखेंगे बॉडी, सॉरी बॉडी, ठीक है, ये बॉडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे बॉडी लिखे, अब बॉडी में की का नाम बताएंगे। भाई की का नाम क्या है, एग्जैक्टली वही की का नाम डालेंगे जो हम एक्चुअल में यूज़ कर रहे हैं, तभी हम ये वैलिडेट कर पाएंगे, ठीक है। अब ले लिया हमने बॉडी, अब हम यहाँ बताएं, बताएंगे भाई डॉट, अब ये क्या होना चाहिए, नॉट, नॉट एम्प्टी होना चाहिए, मतलब ये खाली तो होना ही नहीं चाहिए भाई, इसमें डेटा होना ही होना चाहिए। दूसरा हम क्या बताएंगे, अगर ये खाली है तो टाइटल इज़ रिक्वायर्ड करके ऐसा उसको मैसेज थ्रो कर दो, ठीक है, ये बताएंगे इसको। और, और कुछ बताने क्या है इसमें, आ, या बताना क्या है कि ये होना चाहिए स्ट्रिंग, ये इज स्ट्रिंग, ये इज स्ट्रिंग होना चाहिए, ठीक है। अगर ये स्ट्रिंग नहीं है तो, तो क्या करेंगे हम, तो हम एक मैसेज भेज देंगे कि भाई title must be a string. अगर हम वहाँ पे नंबर पास करेंगे तो ये मैसेज चला जाएगा कि टाइटल मस्ट बी स्ट्रिंग, ठीक है। ये दो चीज़ें हो गई। अब इसके अलावा और कोई Validation हो तो आप एक बार ExpressJS की वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हैं किस किस तरीके के Validation होते हैं, तो हम अपने जैसी ज़रूरत होगी वैसा काम कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमें लेंथ है, ठीक है, अब इस लेंथ यहाँ पे आप सजेशन दे रहा था, हम यूज़ ही कर लेते हैं नहीं। अब लेंथ है, ठीक है, अब इस लेंथ को हम रखते हैं कि भाई टाइटल जो है दस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, और दस और मैक्सिमम कितना, सौ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब सॉरी मिनिमम दस होना चाहिए और मैक्सिमम हंड्रेड होना चाहिए, ठीक है। अब हम यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे लेंथ लिखेंगे कि क्या होना चाहिए length, title must be between ten to hundred character. अब अगर वो उसका जो कैरेक्टर है वो दस से कम या सौ से ज़्यादा है तो उसको ये एरर मैसेज हो जाएगा, ठीक है। अब इससे ज़्यादा नहीं लिखते हैं, इसके इससे ज़्यादा फिर अच्छा नहीं रहेगा वो करना, ठीक है। आप देख लीजिएगा बहुत सारे Validation होते हैं, वो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। कैसे यूज़ करना है मैं आपको ये, ये बता रहा हूँ, क्योंकि ये वीडियो स्पेशल इसी के लिए कि हमें यूज़ कैसे करना है, हमें सीखना है, ठीक है, कि हम Express Validation या फिर कोई भी Validation यूज़ कैसे करते हैं, ठीक है। तो आज तो मैं Express के लिए बता रहा हूँ, आगे चल के हो सका तो मैं किसी स्पेसिफिक जैसे कि जॉय हो गया, इन, इन सब में Validation कैसे होता है वो मैं सब आपको बहुत ही क्लियरली बताऊंगा। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे दो चीज़ को वैलिडेट कर रहे हैं, इसको कॉपी किया था, इसका नाम रख देता हूँ डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो हम टाइटल और डिस्क्रिप्शन दो चीज़ को वैलिडेट कर रहे हैं। अब यहाँ पे थोड़ा सा नाम चेंज कर देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं डिस्क्रिप्शन, और यही चीज़ हम यूज़ करेंगे यहाँ पर, यही चीज़ यहाँ पर यूज़ करेंगे, और इसका कैरेक्टर साइज थोड़ा बढ़ा देते हैं, लाइक डिस्क्रिप्शन जो है तो मिनिमम तो हंड्रेड होना ही चाहिए, और एक्चुअली यहाँ पे जो मैक्सिमम है ना, ये मैक्सिमम हम फिफ्टीन कर देते हैं, लेकिन ये हंड्रेड रहने देता हूँ, यहाँ भी फिफ्टीन कर देता हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ हो गया, ठीक है। अब जब सब कुछ फाइनल हो जाए, जब हमको लगे कि हमने सारी Validation कर दी है प्रॉपरली जितनी हमको करनी चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे बनाएंगे वो लेंगे, तीसरा पैरामीटर लेंगे जिसमें हमें क्या क्या मिलेगा, रिक्वेस्ट, रिस्पॉन्स और तीसरा नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट हमें हर जगह मिलता है, लेकिन हम नेक्स्ट का यूज़ वहीं पे करेंगे जब हम उसको बीच में कहीं यूज़ करेंगे, जब उसको हम as a middleware use कर रहे होंगे कहीं ना, या किसी फंक्शन को या किसी भी एरे को या किसी कोई चीज़ को भी अगर हम एज अ मिडल वेयर यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ हम इसको रिक्वायर करेंगे, मतलब कि सॉरी पैरामीटर में बताएंगे, अदरवाइज इसकी नीड नहीं है। इसका नीड क्या होता है कि हाँ भाई यहाँ से अब हम सब कम हो गया है, अब इसको अगले में भेज दो, ठीक है। तो ये हम बीच में यूज़ कर रहे हैं इसलिए कर, इसलिए हम कंट्रोल में यूज़ नहीं करते, क्योंकि हमको कंट्रोल के बाद कहाँ भेजना है, हम यहाँ नहीं यूज़ करते हैं, क्योंकि हमको इसके बाद इसके बाद कहीं नहीं भेजना, इसके बाद रिटर्न नहीं करना है, इसलिए हम यहाँ यूज़ नहीं कर रहे हैं, पर यहाँ यूज़ करेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें हम यहाँ क्योंकि हम यहाँ दोनों के बीच में यूज़ करेंगे, तो अगर सब कुछ ओके रहा तो इसमें इसमें पास करना होगा हमें, ठीक है, इसलिए।
अब हम यहाँ आते हैं और ये एरो फंक्शन बना देते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, अब इसके लिए हमको जाने के लिए चलते हैं वेबसाइट पे, ठीक है। अब वेबसाइट पे उन्होंने क्या लिखा है, वेबसाइट पे इन्होंने ये यूज़ किया है, ठीक है, ये। अब हम इसको कॉपी कर लेते हैं, यहाँ आते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि देखिए ये Validation रिजल्ट जो है ना, ये यहाँ से हमें रिक्वायर करना पड़ेगा, ये Express का ही वो है, ठीक है। हम यहाँ से रिक्वायर कर लेते हैं। अब हमको यहाँ से मिल गया, अब यहाँ कॉल कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें क्या होगा कि ये दोनों जो Validation है ना, ये वो रिक्वेस्ट में अपने हिसाब से चेक कर लेगा कि बॉडी में बताया तो ये रिक्वेस्ट हमने यहाँ पास किया ना, इस रिक्वेस्ट के बॉडी में ये सारी चीज़ें ये चेक कर लेगा। इसको अगर लगा कहीं भी कोई गड़बड़ है तो वो रिजल्ट में रिटर्न कर देगा, अगर इसको कोई गड़बड़ नहीं लगा तो रिटर्न एकदम खाली रहेगा, ठीक है। अब हम कैसे करेंगे, अब हम चेक करें कि रिजल्ट अगर खाली है, रिजल्ट अगर खाली है तो ये रिटर्न करा दो, लेकिन हमें यहाँ पे उल्टा करना है। हम चाहते क्या है कि रिजल्ट अगर खाली हो तो फिर वो आगे मूव कर दे, रिजल्ट अगर खाली हो तो वो आगे मूव कर दे, मतलब नेक्स्ट फंक्शन भेज दे, और अगर कुछ भी एरर आती है तो वहीं से रिटर्न करा दे, ठीक है। तो मतलब कि हम चाहते हैं कि अगर रिजल्ट खाली नहीं है, यहाँ पे नॉट लगा दिया, अब इसका मतलब है कि अगर रिजल्ट खाली नहीं है तो रिटर्न कराओ, अगर खाली है तो उसको आगे भेज दो। आगे भेजने के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, नेक्स्ट, तो ये नेक्स्ट में भेज देगा, राइट। तो अब एरर जो यहाँ पे जा रही है ये एरर प्रॉपर है नहीं, तो इसको हम प्रॉपर करने के लिए हमने कैसे, हम कैसे भेजते हैं अपना रिस्पॉन्स, वही यूज़ करेंगे टेक्निक, ठीक है। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे रिटर्न करा देते हैं, ठीक है। सेंड रिस्पॉन्स है, इसको इंपोर्ट कर लेते हैं, ठीक है। और इसको भी यहाँ पे क्या बोलते हैं, इंपोर्ट कर लेते हैं वेब स्टेटस कोड को। और यहाँ पे हम ओके नहीं भेजेंगे, एक्चुअली ओके नहीं भेजेंगे, यहाँ पे हम भेजेंगे बैड रिक्वेस्ट, क्योंकि सही रिक्वेस्ट नहीं है ना, बैड रिक्वेस्ट है वो भेजेंगे, राइट। अब हम इसको यहाँ पे कॉपी करते हैं और यहाँ पे कंसोल करा लेंगे कि यहाँ पे क्या हमें मिल रहा है, ठीक है। आ, वैसे आ, यहाँ पे अगर मैंने ये ऑलरेडी किया हुआ है तो हमें अगर यहाँ पे मैसेज भेजना है तो हम मैसेज भेजने का ये तरीका है कि ये जो रिजल्ट आ रहा है इसको सबसे पहले तो एरे में कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। एरे में कन्वर्ट करने के बाद जो इसके जीरो इंडेक्स की वैल्यू होगी, मतलब जो पहला एरर होगा उसमें जो भी मैसेज आया हो, ठीक है, वो हमको यहाँ पे भेज देना है। ये इसका सीधा सा फंडा होता है, ठीक है। इस तरह का आता है। हम यहाँ कंसोल भी कराएं ताकि आपको क्लियर हो सके, लेकिन वो ऐसे दिखेगा नहीं, तो हम यहाँ पे काम कर लेते हैं, एरे कर देते हैं, क्योंकि इसका फॉर्मेट अलग आता है। एक बार मैं आपको दोनों तरीके से करके दिखा देता हूँ, लाइक सिंपल में क्या मिलेगा और एरे में क्या मिलेगा, ठीक है। ये हो गया, मैं इसको सेव कर लेता हूँ। देखो यहाँ पे रन हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे रन हो रहा है, सब कुछ ओके। तो मैंने क्या किया, मैंने यहाँ पे दोनों को बता दिया पहले कि दोनों किस में आएंगे, बॉडी में आएंगे। देखिए अगर क्वेरी में आ रहा हो तो हम यहाँ पे क्वेरी में बताएंगे, ठीक है। अगर पैरेंट्स में आ रहा हो तो हम यहाँ पैरेंट्स में बताएंगे, ठीक है। जैसा आ रहा हो वैसा बताना है, कैसे बताना है वो हमने दिखा दिया आपको, सब कुछ प्रॉपर है। तीसरा पैरामीटर में हमको क्या करना है वो मैंने आपको दिखा दिया कैसे करना है। सब कुछ सही रहा तो नेक्स्ट कर देंगे, और अगर ये खाली नहीं रहा, रिजल्ट के अंदर कुछ भी डेटा रहा, मतलब कुछ भी एरर है, तो हम यहाँ से रिटर्न करा देंगे रिस्पॉन्स को। और ये टास्क डेटा तो है ही नहीं, तो यहाँ पे हम एम्प्टी भेज देंगे, ठीक है। सेव कर लेते हैं इसको। ये हमारा Validation वाला पार्ट हो गया। अब इस Validation को हमें यूज़ भी तो करना है, यूज़ करने के लिए हमको इसको यहाँ पे एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो हम यहाँ क्या करेंगे, मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट, ठीक है, और ये कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से ये एक्सपोर्ट हो गया, ठीक है। अब एक्सपोर्ट हो गया है तो उसको हमें यूज़ करने के लिए इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो इंपोर्ट करने के लिए काम करते पहले इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर आते हैं और यूज़ कहाँ करना है, यहाँ यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ बीच में यूज़ करना है तो यहाँ डाल देते हैं, ठीक है। अब इसको यहाँ पे कंट्रोल एंटर यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। ये देखिए ये हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया न्यू टास्क Validation को और हमने यहाँ डाल दिया है, ठीक है, कर दिया। इसको सेव कर लेते हैं फिर से। तो अब आ गई है टेस्ट करने की बारी, तो चलिए यहाँ पे आते हैं पोस्टमैन में सीधा। देखिए ऐड न्यू टास्क है, यहाँ पर सब कुछ है। तो एक बार डेटा डाल के भेजते हैं, देखते हैं, हाँ सब कुछ सही है। एक बार टाइटल हटा देते हैं, आप देखें ओके टाइटल इज रिक्वायर्ड। देखा देखा जो हमने एरर भेजा था, एरर मैसेज डाला था, यहाँ पर आ गया प्रॉपर। कैसे प्रॉपर मैसेज आया, राइट, ये होता है प्रॉपर मैसेज। अब अगर मैं यहाँ डिस्क्रिप्शन नहीं दूंगा तो क्या होगा, ओके मैं कॉमा लगा दिया था, सॉरी माई बैड। ओके तो अब यहाँ पे देखो डिस्क्रिप्शन इज रिक्वायर्ड, देखा जो कि आप नहीं दोगे वो रिक्वायर्ड आ रहा है क्योंकि हमने वहाँ पे ऐसा सेट करके रखा है। तो ये दोनों चीज़ें हमको यहाँ पे मिल गई। अब यहाँ पे लेंथ की भी बात कर लूँगा तो लेंथ वाली एरर भी आएगी। अगर मैं लेट सपोज यहाँ पे लेंथ सिर्फ फर्स्ट रखता हूँ और सेंड करता हूँ तो देखिए title must be between ten to fifteen, देखा आ गई ना एरर। अब ये Validation तो हो गया। अब हमें आ, आगे Validation करना है, यानी कि इन चारों एपीआई के लिए Validation करना है, ठीक है। तो अब वो Validation कैसा होगा, अच्छा हाँ मैं आपको कहा था ना दिखाऊंगा मैं आपको, ये देखिए ये ये अब एक्चुअली हमको एक मिनट इसको थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। ओके तो हमें कैसा मिल रहा है देखिए, अगर हम नॉर्मल लेंगे ना तो हमें कुछ ऐसा मिल रहा है, ऐसा, राइट। नॉर्मल अगर हम प्रिंट कराएंगे तो हमें कुछ ऐसा ही मिलेगा, ये ये ऐसा मिल रहा है, ठीक है। लेकिन जब हम उसको टू एरे में कन्वर्ट कर देंगे तो हमको ऐसा मिलेगा, राइट। टू एरे में कन्वर्ट कर देंगे तो ऐसा मिलेगा। तो ये हमने इसीलिए वहाँ पे एरे में कन्वर्ट कराया, ठीक है। तो अभी अब हमको गेट ऑल टास्क के लिए भी चाहिए, तो हम सबका फटाफट देख लेते हैं किसका क्या गेट ऑल टास्क के लिए। गेट ऑल टास्क में अगर हम देखें तो हम क्या ले रहे हैं रिक्वेस्ट में, कुछ नहीं ले रहे हैं, तो हमको Validation रखना ही नहीं है, सिंपल सी बात है, ठीक है। अब गेट टास्क डिटेल, इसमें हम क्या कर रहे हैं, ये टास्क आईडी ले रहे हैं, बस टास्क आईडी ले रहे हैं, वो भी कहाँ से ले रहे हैं, पैराम्स में ले रहे हैं। तो आते हैं वापस से यहाँ पे Validation वाले में, ठीक है। अब पैराम्स में ले रहे हैं, जाहिर सी बात है। तो हम क्या करेंगे, एक यहाँ पे बना देते हैं कॉन्स्ट टास्क डिटेल, नहीं नहीं टास्क आईडी Validation सही रहेगा ना ये, टास्क आईडी Validation. इसमें सिर्फ हम आईडी का Validation कर रहे हैं तो इसलिए हम प्रॉपर ऐसा रख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, पैराम्स में ले रहे हैं तो हम यहाँ लिखेंगे पैराम, ठीक है। कहाँ से लेंगे, Express वैलिडेटर से। अब हमने ऐसा किया है तो ये देखिए ऊपर यहाँ पे, यहाँ पे ये देखिए पैराम आ गया, ठीक है। तो हम पैराम में यहाँ पे बता दिए हैं। इसमें कैसा बताएंगे कि टास्क आईडी कैसी होनी चाहिए, task ID is not empty होनी चाहिए क्योंकि हमको कंपलसरी वो चाहिए चाहिए, और अगर वो एम्प्टी होती है तो हम लिखना है टास्क आईडी इज रिक्वायर्ड, बस इतना Validation चाहिए इसमें। अब नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, नेक्स्ट में हम वही सेम चीज़ जो उसमें किए थे, रिक्वेस्ट कॉमा रिस्पॉन्स नेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पर भी सेम ही चीज़ होगी, लाइक हम ये सारा चीज़ जो है आ, एक काम करते हैं, जब हमें इसका बार बार यूज़ करना ही है तो हम यहाँ पे हम यहाँ पे लिख देते हैं कि कॉन्स्ट वैलिडेट फंक्शन, राइट। और हम क्या करते हैं, ये जो चीज़ है पूरा ये यहाँ से कट कर देते हैं और यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। अब इस फंक्शन को यहाँ कॉपी करते हैं, यहाँ आते हैं तीसरे पैरामीटर में, यहाँ पेस्ट कर देते हैं। अब इसी चीज़ को सेम यहाँ पर हम ऐसा कर देते हैं, राइट। इससे क्या होगा, इससे जो वैलिडेट फंक्शन है ये वाला ट्रिगर हो जाएगा और इसमें ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी और हो जाएगा। आई होप ये वर्क करना चाहिए। एक बार हम काम करते हैं कि यहाँ पे आते हैं, उसको ऐड न्यू टास्क अभी हो रहा है और अगर मैं टाइटल हटा देता हूँ तो देखता हूँ ये वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ओके, तो ये वर्क कर रहा है प्रॉपर, ठीक है, ये प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब हमको यहाँ टास्क डिटेल वाला करना था, तो हमने क्या किया, आ, हमने Validation में क्या किया, हमने यहाँ पे टास्क आईडी का Validation कर दिया कि हाँ इसमें मिलना चाहिए। अब इसको भी यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सपोर्ट कर देंगे, टास्क आईडी Validation इसको कॉपी करेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, सेव कर देते हैं। अब ये जो टास्क आईडी है ना, इसको यहाँ पे राउट में, सॉरी राउट में आएंगे और यहाँ पर डाल देंगे, इंपोर्ट कर लिया, ठीक है। अब ये यहाँ से Validation होना चाहिए। अब एक काम करते हैं, यहाँ आते हैं और डिटेल वाली एपीआई कहाँ गई, गेट टास्क डिटेल, ठीक है। इसमें हम आईडी नहीं भेजते हैं, उसको सेंड करते हैं। तो यहाँ पे क्या आ रही, can not get task detail, ऐसा क्यों, अगर हम वन करते हैं। अब ओके, एक्चुअली एक्चुअली क्या हो रहा है ना कि जब हम यहाँ पे सेंड कर रहे हैं तो वो राउट हमने बताया था ना कि जो पैराम्स होता है वो पैराम्स में हम एज अ राउट बताते हैं। तो क्या हो रहा है कि वो समझ रहा है कि राउट कितना है, ये है और फिर स्लैश करके एक और वैल्यू होनी चाहिए, वो राउट है टोटल। बट हम यहाँ पे लास्ट वाली वैल्यू दे नहीं रहे तो उसको राउट ही नहीं मिल रहा है, वो समझा है कि गलत राउट है, तो ये वैलिडेट नहीं कर रहा है, ये पे यहाँ पे राउट ही गलत आ रहा है, ठीक है। तो इस इस चीज़ में तो वो राउट गलत होगा, डेफिनेटली गलत ही होगा, लेट सपोज। लेकिन हम यहाँ पर कुछ ऐसे उल्टा पुल्टा डाल देते हैं तो क्या आएगा कि no task for this. But अगर हम इसको Validation में सेट कराएं तो हम क्या कर सकते हैं, एक मिनट में आपको बताता हूँ। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसके लिए हम यहाँ जाते हैं टास्क Validation में और यहाँ टास्क आईडी में जो ये किया था टास्क आईडी इज़ रिक्वायर्ड, वो तो रिक्वायर्ड होगी, तो उसका हमको Validation लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे हमको लगाना है, क्या होना चाहिए, वो नंबर होना चाहिए, इज़ न्यूमेरिक, ठीक है, इज़ न्यूमेरिक ये होना चाहिए। और अगर इज़ न्यूमेरिक नहीं है तो हम यहाँ पे मैसेज देंगे कि task ID must be number, ठीक है। अब सेव करते हैं इसको, है ना, वापस यहाँ आते हैं, सेंड करते हैं, task ID must be a number, ठीक है। अब हम अगर यहाँ पे वन भेजेंगे और सेंड करेंगे, ये देखिए नो टास्क राइट, ये हो गया, प्रॉपर वर्क कर रहा है। अगर हम यहाँ पे टास्क ऐड कर देंगे, टास्क ऐड हो गया। अब हम यहाँ वन के लिए चेक करेंगे तो अपडेट हमको मिल रहा है, लेकिन अगर हम यहाँ पे टू भेजेंगे टू के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन अगर हम यहाँ स्ट्रिंग में वैल्यू डालेंगे तो वो वैलिडेट कर देगा, राइट। समझ में आया? पैराम्स में देखिए प्रॉपर वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत, कहीं परेशानी कुछ नहीं ना, सब कुछ ओके है। अब हम आगे आते हैं और अब देखते हैं कि इसके लिए हमको करना है, देखिए टास्क आईडी Validation तो यहाँ भी चाहिए होगा हमको, टास्क आईडी Validation तो यहाँ भी चाहिए हमको, तो हम यहाँ भी डाल देंगे अपडेट टास्क डिटेल में। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें और चाहिए हमें, क्या चीज़ें और चाहिए हमें, हमें यहाँ पे स्टेटस चाहिए, हमें यहाँ पे टाइटल डिस्क्रिप्शन चाहिए, राइट, टाइटल डिस्क्रिप्शन भी चाहिए। तो टाइटल डिस्क्रिप्शन के लिए हम ये वाला Validation यूज़ कर सकते हैं, तो हम ये भी यहाँ पे डाल देते हैं। अब एक बच रहा है स्टेटस के लिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, वापस से यहाँ आएंगे और यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं जल्दी के लिए, थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे स्टेटस Validation, ठीक है। अब इसमें हमको क्या मिलेगा, स्टेटस, बट स्टेटस मिलेगा कि इसमें हमको बॉडी में मिलेगा, तो यहाँ लिखेंगे बॉडी, ठीक है, बॉडी में स्टेटस मिल रहा है। अब वो न्यूमेरिक होना चाहिए, ठीक है, और अगर नहीं होगा तो यहाँ पे होना चाहिए status must be a number. Okay, तो हम यहाँ क्या चाहते हैं, हम यहाँ चाहते हैं कि ये जो स्टेटस है ना, ये सिर्फ दो चीज़ें होनी चाहिए, या तो वन या तो टू, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम मैचेस एक वो होता है इनका फंक्शन, इसमें हम यूज़ करेंगे आ, इनका ये मेथड, उसके बाद ये लिखेंगे, फिर यहाँ लिखेंगे वन।
और टू, ठीक है, और यहाँ पे लगा देंगे डॉलर, ठीक है, और यहाँ पे स्लैश लगा देंगे, ठीक है। अब क्या होगा कि ये स्टेटस या तो वन होना चाहिए तो टू, इसके अलावा कुछ भी होगा ना, तो यहाँ पे एक हम मैसेज सेंड करा देते हैं कि विथ मैसेज कि स्टेटस मस्ट बी वन और टू, ठीक है। तो अब इससे क्लियर हो जाएगा कि वन जो होगा uh, वो डालो या टू डालो, या अब अब ये जीरो थ्री फोर फाइव कुछ और नहीं डाल पाएगा, सिर्फ ये डालेगा। ये Validation हो गया ना कि एक प्रॉपर Validation हुआ, राइट। इसको कॉपी करते हैं, कॉपी करने के बाद से फिर यहाँ जाते हैं और यहाँ जाने के बाद पेस्ट करते हैं, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। और अब इसको भी इंपोर्ट कर लेते हैं अपन। ओके ओके, हमने यहाँ पे एक्सपोर्ट नहीं किया तो हम इसको इंपोर्ट कैसे करेंगे, इसको यहाँ पे पहले एक्सपोर्ट भी तो करना पड़ेगा। ओके हम्म, क्या हो रहा है ये मेरे साथ, माई बैड। सेव करते हैं इसको यहाँ से। अब यहाँ पे आते हैं, सॉरी राउट में आते हैं, अब इसको यहाँ पे इंपोर्ट कर देंगे, ठीक है, इंपोर्ट हो गया, सेव कर देते हैं। अब आते हैं पोस्टमैन में, आते हैं अपडेट वाले सेक्शन में। अब यहाँ पे अपडेट करना है, अब हम यहाँ पे लेट सपोज थ्री डालते हैं, सेंड करते हैं। No task available for this. Wait wait wait, अगर आपने नोटिस किया है हमने क्या कर दिया, हमने गड़बड़ कर दिया, हमने अपडेट वाले में ना करने के बजाय हमने गेट वाले में कर दिया। माय बैड माय बैड, क्या हो गया, ये गड़बड़ी क्यों हो रही है भाई। ठीक है, ये हो गया प्रॉपर जगह अपडेट वाले में। अब इसको सेव कर लें, बच गया नहीं अभी, अभी एरर खोजते खोजते हालत ख़राब हो जाती। अब ये हो गया, अब हम यहाँ वापस चलते हैं और अब हम यहाँ पे अपडेट करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम देख के देखते हैं क्या होता है। Title must be between ten to fifteen hour. Okay okay, title title इसको अप कर देते हैं थोड़ा ज़्यादा, अप करते हैं इसको अपडेट। अब क्या आ रहा है, स्टेटस मस्ट बी वन और टू। देखा देखा देखा, मिल रहा है ना प्रॉपर पे। अब हम यहाँ पे टू कर दिए, अब करते हैं तो अब आएगा नो टास्क अवेलेबल फॉर, क्योंकि अभी हमने टास्क बनाया ही नहीं। अब यहाँ पर आते हैं, एक टास्क बनाते हैं, अब यहाँ अपडेट वाले में वापस आते हैं और अब अपडेट करते हैं तो देखिए अपडेट हो गया, राइट। लेकिन अभी यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी अगर यहाँ पे कम देंगे, यहाँ पे लेट सपोज इतना दिए, देखिए इसमें भी एरर आ जाएगी मुझे कि description must be between ten to hundred, right. हो गया ना Validation. ऐसे Validation करना है आपको, ऐसे Validation करना है। अब टास्क आईडी का Validation करना है, इसको यहाँ कॉपी कीजिए, यहाँ पे आइए पेस्ट कीजिए, ये हो गया टास्क Validation. लीजिए अब इसमें भी Validation हो गया। कितना टाइम लगा, कुछ नहीं लगा, कितना सिंपल था। हमने क्या किया, सीधे सीधे एक ये बनाया फंक्शन और इसमें अपना एक एक कॉमन फंक्शन बनाया जिसमें अब देखिए मैं चाहता तो हर जगह ये कोड लिखता, गलत था ना वो चीज़, रिपीटेशन हो रहा था, तो हमने क्या किया उसका फंक्शन बना दिया। अब उस फंक्शन को डायरेक्ट हर जगह डाल दिया मैंने, क्या भाई जब भी आए तो ये फंक्शन कॉल होना चाहिए, क्यों, ठीक लगा ना। तो ये हो गया Express Validation. तो अब एट द एंड में हम सीखने वाले हैं कि हमें कैसे मैनेज करना है उन APIs को जो लिस्टेड नहीं है। लेट सपोज क्लाइंट साइड से कोई ऐसी एपीआई को कॉल किया जा रहा है जो यहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करती। यहाँ पे जैसे हमने पांच एपीआई ये सिर्फ बनाई है, इसके अलावा अगर किसी ने यूजर ने किसी और एपीआई को कॉल किया है तो फिर वहाँ पे क्या एरर जानी चाहिए, ठीक है। तो अभी के केस में पहले चेक कर लेते हैं। हम यहाँ आते हैं और यहाँ लिखते हैं लोकल होस्ट थ्री थाउजेंड और यहाँ पे एंटर मारेंगे तो हम देखेंगे कि नॉट गेट स्लैश मिल रहा है, ठीक है। बट एक ये गुड मैनर नहीं है चीज़ों को दिखाने का कि अगर ये एपीआई एग्जिस्ट नहीं करती हो तो ऐसे। तो इसके लिए ना हमारे पास इनबिल्ट नोड का मॉड्यूल आता है जिसे हम कहते हैं H T T P.
एरर एन पी एम, ठीक है। ये, ये नोड का इनबिल्ट रहता है, लाइक आपको उसको अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। अब इसको हम ओपन करते हैं, ठीक है। जैसे ही ओपन हो जाएगा हम देखते हैं इसमें क्या हो रहा है। यहाँ पर आएंगे, ये हमने इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल रहता है, ठीक है। तो हमको क्या करना है, बस इसको रिक्वायर कर लेना है। अब हम ये जो चीज़ है ना, वेयर हम यूज़ नहीं करेंगे, हम कॉन्स्ट यूज़ करेंगे क्योंकि हम अपडेटेड कोड यूज़ कर रहे हैं भाई, ऐसे कैसे, ठीक है। ये हमने यहाँ पे कर लिया रिक्वायर इसको। अब इसको यूज़ कैसे करना है, वापस यहाँ आते हैं और देखते हैं कैसे करना है, कैसे करना। ओके ओके हम्म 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 ठीक है। अब देखिए यहाँ पे कैसे करना है, यहाँ पे इसने एक कंडीशन लगाया है। हम यहाँ सर्वर, सॉरी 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 मैंने गलत किया, इसको सर्वर फाइल में हमें करना होगा, ठीक है। यहाँ पे सेव करते हैं, वापस से यहाँ आते हैं और यहाँ पे इसको करते हैं पेस्ट, वापस से इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर आते हैं, यहाँ और यहाँ ऐसा करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे अपन, यहाँ पे ये तो इसने रखा है कि अगर यूज़र लॉगिन नहीं है तो फिर ऐसा जाना चाहिए, बट ये अपने लिए नहीं है। हम यहाँ, यहाँ पे क्या वो करके दिखा देते हैं, इसको हटा देते हैं यहाँ से, ठीक है, इसको भी हटा देते हैं यहाँ से। और हम अपने एप्लीकेशन को बता रहे हैं कि ये जो भी क्या बोलते हैं, कोई, कोई भी एपीआई कॉल हो और अगर वो एग्जिस्ट ना करे तो क्या करना है, ये 404 हम यहाँ से रिटर्न करा देते हैं कि 404 और यहाँ पे लिख देते हैं पेज नॉट फाउंड, ठीक है। सॉरी क्या हो रही है इतनी गड़बड़ी, ठीक है, पेज नॉट फाउंड, सेव कर देते हैं इसको। अब यहाँ वापस आते हैं, यहाँ पर आते हैं, अब इसको एंटर मारते हैं। अब देखिए क्या आ रहा है, not found error, page not found. हम यहाँ जो भी मैसेज लिखेंगे वो मैसेज वहाँ पे दिखा देगा। हम यहाँ पे कंडीशन बेस्ड भी कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पे किया गया था कि ये चेक कर रहा था कि रिक्वेस्ट में अगर यूज़र का डेटा नहीं आता है तो ऐसे थ्रो करना है एरर, ठीक है। तो इसके बेसिस पे हम जितनी भी चाहे रिक्वेस्ट के बेस पे कंडीशन लगा सकते हैं और अपने हिसाब से कोई भी एरर थ्रो कर सकते हैं। आप इसको थोड़ा सा और एक्सप्लोर कीजिए इस एन पी एम की वेबसाइट पे जाके एच टी टी पी एरर्स के। आप यहाँ देखेंगे हम अलग-अलग तरह के एरर भेज सकते हैं। यहाँ पे जितने भी एच टी टी वेब के मेथड होते हैं वो सारे मेंशन है, उसी हिसाब से हम इसे यूज़ कर सकते हैं। खुद ट्राई कीजिए, खुद एक्सप्लोर कीजिए, ठीक है, बहुत कुछ इसमें जानने को मिलेगा।
तो हमने यहाँ पे क्रड ऑपरेशन बना के प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर समझ लिया कि इंडस्ट्री में कैसे project structure फॉलो होता है, ठीक है। अब मैं आगे जो प्रोजेक्ट बनाऊंगा वो रियल प्रोजेक्ट होने वाला है जिसमें हम मोंगोडीबी प्रॉपरली यूज़ करेंगे। उससे पहले हो सका तो मैं मोंगोडीबी के ऊपर एक वीडियो बना दूंगा ताकि आपको डेटाबेस भी समझ में आ जाए, राइट। डेटाबेस समझ में आ जाएगा तब हम उस पर प्रोजेक्ट बनाएंगे तो आपको ज़्यादा क्लियरिटी होगी, ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग आएगी। मैं इतना बोल रहा हूँ कि मैं इस प्रोजेक्ट को बहुत ही बिगनर लेवल पे लेके चल रहा हूँ ताकि हर एक बंदा जो नया है, जो आना चाहता है, जो सीखना चाहता है NodeJS को ईजिली इसको सीख सके। बस मैं जितना प्रैक्टिकल करा रहा हूँ उतना प्रैक्टिकल आप करते चाहिए, सब कुछ आराम से सीख जाएंगे। क्योंकि मैं थ्योरेटिकली पार्ट पे थोड़ा कम फोकस करता हूँ, बाद में फोकस करता हूँ, पहले मैं प्रैक्टिकली फोकस करता हूँ, क्योंकि एक बार आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए लॉजिकली प्रैक्टिकली तो फिर थ्योरेटिकली तो आप यूँ क्रैक कर जाओगे, ठीक है। तो चलिए अभी के लिए थैंक यू सो मच, आपने यहाँ तक वीडियो देखा। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नया लेके, ठीक है। तब तक के लिए tata, bye bye, keep learning.